Hello everyone, welcome to Let's Crack UPSC CSE। मैं Lalit Yadav आप सबका वेलकम करता हूं और आज की क्लास में हम Centre-State Relations पर डिस्कस करने वाले हैं। और Centre-State Relations का चैप्टर थोड़ा सा लेंदी है, थोड़ा बड़ा है, तो कुछ दो या तीन मेगा मैराथन क्लास का जो है पार्ट यहाँ पर आपके लिए आएगा। ठीक है, चलिए, मेरा बेसिक इंट्रोडक्शन है। मेरा नाम Lalit Yadav है, मैंने डबल एम ए किया है, एम फिल किया है, बी एड किया है, C TET NET J R F qualified है, पी एच डी मैं कर रहा हूँ। अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए तो ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको फ्री पीडीएफ अवेलेबल है। ठीक है, फ्री पीडीएफ जो है वो अवेलेबल है। टेलीग्राम चैनल का नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। सारे के सारे पीडीएफ आपको फ्री में मिल जाएंगे। क्लासेस का नोटिफिकेशन भी यहाँ पर अवेलेबल है। और अगर आप इंडिया के टॉप एजुकेटर्स की टीम से कंप्लीट बेस्ट टीचर्स के साथ मिलकर के पढ़ना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी का Subscription ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको हम सभी की क्लासेस एक सिंगल Subscription से मिल जाएगी। वन स्टॉप सॉल्यूशन आपका यूपीएससी की प्रिपरेशन के लिए है। अनअकैडमी का ऐप इसके लिए आपको इंस्टॉल करना है। गेट Subscription, ये इस पर आप टच करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे। आइकोनिक कोर्स में अनअकैडमी की तरफ से आपको पर्सनल मेंटर और आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस सेपरेटली दी जाती है। ठीक है, तो वो थोड़ा आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, इसलिए उसकी फीस भी थोड़ी सी एक्स्ट्रा है। बाकी सारी चीज़ें कॉमन है, सब कुछ मिलेगा। जब भी कोर्स ज्वाइन करें तो यहाँ पर आपको एक कोड अप्लाई करना होता है, अप्लाई कोड। तो यहाँ पर आप L Y L I V E ये रेफरल कोड लगाइएगा, L Y L I V E, L Y live code लगाएंगे, फीस में डिस्काउंट हो जाएगा आपको। मैक्सिमम पॉसिबल जो फीस में डिस्काउंट है वो आपके लिए अवेलेबल हो जाएगा। साथ ही आपको हमारी प्रॉपर पर्सनल मेंटरशिप भी मिल जाएगी। अनअकैडमी की जो बुक्स हैं, ट्वेंटी बुक का सेट है जीएस का, वो हमारी टीम अनअकैडमी आपको घर पर पहुंचा देगी, आपके घर पर हाउस पर हार्ड कॉपी डिलीवर हो जाएगी। उसके लिए भी लेकिन आपको ध्यान रखना है, रेफरल कोड में एल वाई लाइव ही अप्लाई करना है, तो आपको ये सारी की सारी फैसिलिटीज़ आपको अवेलेबल हो जाएंगे। ठीक, चलिए, ऑप्शनल कोर्स भी आप इस कोड से ले सकते हैं। और अभी ऑफर चले हुए हैं तीस तारीख तक, ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट और तीन महीने का एक्सटेंशन, तो बेनिफिट है, आप ज्वाइन कीजिएगा इसको जल्दी। ई एम आई के थ्रू भी कोर्स ले सकते हैं। इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम और चल रहा है, नए बैचेस हर हफ्ते नए वीक हर वीक स्टार्ट होते हैं। अनअकैडमी का स्टोर ओपन हो चुका है राजेंद्र नगर में, आप वहां पर जा कर के विजिट कर सकते हैं अनअकैडमी को। चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं हम आज की Centre-State Relations ऊपर। देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, इसमें हमें सारी की सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल से अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है, क्योंकि Centre-State Relation एक ऐसा एरिया है जहां से यूपीएससी प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछती है, और मेंस में भी क्वेश्चन यहाँ से आते हैं बहुत सारे। और इवन ऐसे में अगर आप लिखने जाओगे ना तो या, तो भी इन दोनों के बीच के काफी सारी चीजें अलग-अलग टाइप के एसेज में आप वहां पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कुछ चीजें जो काम की नहीं है उनको मैं आपको स्किप करा दूंगा, जो आपको स्किप कर देनी है, क्योंकि बहुत सारी इस चैप्टर की जो स्टार्टिंग में जो चीजें बताई गई हैं वो हम लास्ट चैप्टर में, प्रीवियस चैप्टर में ऑलरेडी कर चुके हैं, तो दोबारा से फिर से उन्हीं चीज को रिपीट करने का कोई मतलब बनता नहीं है। जो काम की है, जो स्टार्टिंग है, उसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए, the constitution of India being federal in structure, तो ये हम लास्ट चैप्टर में कर चुके हैं, फेडरल सिस्टम जो हमने पढ़ा उसमें। Divided all powers, legislative, executive and financial, between the centre and the state, यानी कि सेंटर और स्टेट इन दोनों के बीच में फाइनेंशियल, लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव पावर्स का क्लियरली सेपरेशन आप देखने को मिलता है, डिवाइड देखने को मिलता है। आप देखोगे सेंट्रल लेवल पर भी गवर्नमेंट होती है, है ना, और स्टेट के लेवल पर भी गवर्नमेंट होती है। सेंटर के लेवल पर आप देखोगे एग्जीक्यूटिव में council of minister and PM, और स्टेट के लेवल पर council of minister and CM, chief minister होते हैं। ऐसे लेजिस्लेटिव के लेवल पर आप देखोगे तो वहां पर सेंटर के लेवल पर अगर हम बात करें तो लोकसभा, राज्यसभा, ऐसे ही स्टेट्स में भी लेजिस्लेटिव असेंबली और कुछ स्टेट्स में लेजिस्लेटिव काउंसिल भी होती है, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशनल हेड की बात करें तो सेंटर के लेवल पर प्रेसिडेंट, स्टेट के लेवल पर गवर्नर, ये इस तरीके से आपको डिवीजन देखने को मिलता है। इनकी अपनी अपनी सेपरेट जो अर्निंग के सोर्स हैं वो भी हैं, है ना। एक कंपैरिजन करके मैं आपको बता देता हूं तो आपको ज्यादा बेटर तरीके से ये समझ में आएगा। अगर हम डिवीजन ऑफ पावर की बात करते हैं ना, आ, अगर हम बात करते हैं सेंटर स्टेट की, तो सेंटर स्टेट को इस थोड़ा सा इस तरीके से समझते हैं। अगर यहां पर हम एग्जीक्यूटिव की बात करें, ठीक है, एग्जीक्यूटिव की बात करें, इधर हम लिख लेते हैं सेंटर और इधर हम लिख लेते हैं स्टेट। अब इसको समझिएगा, ठीक है, सेंटर स्टेट, यहां पे कर देते हैं फैक्टर्स एग्जीक्यूटिव, इस तरीके से एक टेबल आपकी बनती हुई चली जाएगी। अब जब एग्जीक्यूटिव की बात करते हैं तो सेंटर के लेवल पर आप देखेंगे, सेंटर के लेवल पर कौन हो गया, अगर हम बात करते हैं तो प्रेसिडेंट, ठीक, ये कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हो गए, है ना, कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हो गए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और पीएम। स्टेट के लेवल पर आप देखोगे तो यहां पर गवर्नर हो गए, ये क्या हो गया इसके कॉन्स्टिट्यूशनल हेड। यहां पर भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, लेकिन ये स्टेट की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, और इसके हेड कौन होते हैं? चीफ मिनिस्टर, सीएम होते हैं। ठीक, तो ये आप एक यहां पर डिवीजन देखते हैं, ये आप क्लियर एग्जीक्यूटिव में आपको ये देखने को मिल जाता है। अब दूसरी तरफ अगर हम बात कर लेते हैं लेजिस्लेचर की, लेजिस्लेचर की अगर हम बात करेंगे तो सेंटर के लेवल पर आप क्या देखते हैं, यहां पर लोकसभा है ना, राज्यसभा। स्टेट के लेवल पर आपको लेजिस्लेटिव असेंबली देखने को मिलेगी, ठीक है, और लेजिस्लेटिव काउंसिल कुछ स्टेट्स में, यानी कि जिसमें जो बड़े स्टेट्स हैं उन स्टेट्स में, कुछ स्टेट्स में आपको लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधान परिषद जिसको बोलते हैं, वो भी आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, तो ये आप देखोगे इधर से भी आपको डिवीजन देखने को मिल जाता है। अब इनके लिए अगर शेड्यूल की बात करते हैं तो सेवंथ शेड्यूल में अलग अलग सब्जेक्ट इन सब के लिए दे रखे हैं, है ना। सेवंथ शेड्यूल में आप देखेंगे तो यूनियन लिस्ट है, स्टेट लिस्ट है, कंकरेंट लिस्ट है, उसमें क्लियर बता रखा है कि कौन से सब्जेक्ट पर लेजिस्लेचर जो है वर्क कर सकती है। तो मैं इसके लिए भी लिख देता हूं यहां पर। तो ये स्टेट जो है ये वर्क करेगी किसके ऊपर, ये स्टेट लिस्ट पे वर्क करेगी, स्टेट लिस्ट, ठीक है, plus concurrent list, concurrent list, इन पर ये लेजिस्लेट कर सकती हैं। सेंटर लिस्ट की बात करेंगे तो ये union, union list plus concurrent list plus state list, state list में एक्सेप्शंस हैं, कितने, फाइव एक्सेप्शंस हैं, पांच एक्सेप्शन। तो ये उन सब्जेक्ट्स पर अपना लॉ मेकिंग का वर्क कर सकती हैं। ठीक है, तो इसको यहां से मैं ऐसे लाइन खींच देता हूं। ऐसे ही इनके पास अपने अपने फाइनेंशियल की अगर हम बात करते हैं तो उसमें भी इनके पास अपने अपने टैक्स के लिए सेपरेट सेपरेट प्रोविजन है। ठीक है, अगर हम फाइनेंशियल उसकी बात करें तो सेंटर के पास अपने सेपरेट रिसोर्सेज हैं और इनके पास अपने सेपरेट रिसोर्सेज हैं। तो बेसिकली सारी चीजें आपको इसमें इस तरीके से डिवाइड होकर के मिलेंगी सेंटर और स्टेट को लेकर के। तो एक क्लियर डिवीजन किया हुआ है। सरकार यहां पर भी, गवर्नमेंट यहां पर भी लोकसभा में जिसके पास मेजोरिटी होगी उसकी गवर्नमेंट बन जाएगी, वो एग्जीक्यूटिव बन जाएंगे, ठीक है। यहां पर लेजिस्लेटिव असेंबली में जिसके पास मेजोरिटी होगी वो स्टेट के यहां पर एग्जीक्यूटिव बन जाएंगे, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने बड़े ही क्लियरली सारी चीजों को डिवाइड करके रखा है ताकि आपस में किसी चीज को लेकर के डिस्प्यूट उन चीजों को लेकर के ना हो, कम से कम क्लैरिटी इन चीजों की बनी रहे। डिस्प्यूट के कुछ इश्यूज हैं, उन इश्यूज को हम अभी देखेंगे। बाकी जो हमारी जुडिशियल पावर है, जुडिशियल पावर्स को हमने डिवाइड नहीं किया। जुडिशियल, जुडिशरी जो है ना उसको हमने इंटीग्रेटेड रखा है। अमेरिका की तरह हमने स्टेट और सेंटर की बिल्कुल सेपरेट अलग ड्यूल जुडिशरी नहीं रखी है, वो इंटीग्रेटेड एकीकृत न्यायिक प्रणाली हमने यहां पर रखी है, ठीक है। तो अब इन सब चीजों को लेकर के अगर हम बात करते हैं तो हम सेंटर और स्टेट रिलेशंस को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। सेम जैसे मैंने बताया, Legislative Relations में, फिर एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस में, फिर फाइनेंशियल रिलेशंस में। अब एक एक करके इन रिलेशंस को देख लेते हैं, ठीक है, कि कौन कौन कहां है। Legislative Relations थोड़े ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इन पे थोड़ा ज्यादा फोकस करना है क्योंकि यहां से क्वेश्चंस जो है वो थोड़े ज्यादा आते हैं। पार्लियामेंट के साथ ऐड होकर के पार्लियामेंट वाला जो चैप्टर है वहां के साथ कनेक्ट होकर के वहां से जोड़ करके यहां से क्वेश्चंस थोड़े से पूछ लिए जाते हैं। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, मैं आपको दिखाता हुआ चलता हूं। चलिए, सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कौन कौन से आर्टिकल Legislative Relations को दिखाते हैं, शोकेस करते हैं। आर्टिकल 245 टू 255 इन पार्ट 11, ठीक है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया फॉर प्री, ठीक है, प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको याद कर लेना। एक आपका नोट्स साथ के साथ रेडी होता चला जाएगा, मैं आपके नोट्स रेडी कराता चला जाऊंगा। Of the constitution deal with the legislative relations between centre and state. अब इनमें भी सारे के सारे इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं आपको आर्टिकल्स भी बता देता हूं जो बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स है इसके अंदर भी। तो 249 वहां से क्वेश्चंस आते हैं, 252, 253, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं इनके अंदर भी। अगर इनमें भी आपको बिल्कुल clear cut most important articles देखने तो वो वहां पर रहेंगे, उनको मैं डिस्क्राइब करूंगा कि वो कैसे कैसे हैं, ठीक है। अब इनको यहां पर आ, छोड़ दीजिए, ये आपके लिए कोई चीजें नहीं है, ये वर्क की नहीं है, तो आप इनको स्किप कर दीजिए। ये पांच सिचुएशंस आगे आनी है, बार बार रिपीटेशन हो रहा है ये इसका, तो वो बार बार रिपीटेशन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। जब हम आगे चलेंगे तो ये पांचों एक्सेप्शंस आएंगे, उन पर डिटेल में हम डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। अब हम Centre-State Relations में जो लेजिस्लेटिव रिलेशन है, लेजिस्लेटिव रिलेशंस को भी हम चार एस्पेक्ट्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। इनके चार एस्पेक्ट्स होते हैं, इन चारों एस्पेक्ट्स को अब डिटेल में हमें देखना है, ठीक है। पहला जो है territorial extent of central and state legislation, फिर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लेजिस्लेटिव सब्जेक्ट, फिर उसके बाद parliamentary legislation, legislation in state field और centre's control over state legislation. ये चीजें हैं। अब मुद्दे पे आते हैं, territorial extent of central and state legislature, ठीक, इस चीज को समझिए। सबसे पहला, the parliament can make laws for the whole और any part of the territory of India. इसका मतलब यह है कि पार्लियामेंट जो भी लॉ बनाएगी, जो भी एक्ट बनेगा, वो पूरे के पूरे इंडिया के ऊपर एप्लीकेबल होगा। और अगर पार्लियामेंट चाहे तो पूरे इंडिया के बजाय इंस्टेड ऑफ होल इंडिया वो कुछ छोटे पार्ट के लिए भी उस तरीके का लेजिस्लेशन कर सकती है। कोई भी स्टेट जो है वो उसको एक्सेप्ट करने से मना नहीं कर सकता। अगर पार्लियामेंट ने कोई बिल बना दिया, ठीक है, तो कोई एक्ट बना दिया, सॉरी बिल नहीं एक्ट, बिल एक्ट बनने से पहले का जो उसका अवस्था है वो रहती है। अगर पार्लियामेंट ने कोई एक्ट बना दिया तो उसको उन्होंने एग्जीक्यूट भी करने के लिए कर दिया पार्लियामेंट ने, वहां से सेंटर ने उसको एग्जीक्यूशन पे लागू भी कर दिया, तो कोई भी स्टेट उसको इग्नोर नहीं कर सकता, मना नहीं कर सकता है। हाँ, वो लोग प्रोटेस्ट करते हैं, जैसे आप देखते हैं ना कई सारे बिल आते हैं, जब तक कोई एक्ट जो है आता है तो वो लोग प्रोटेस्ट करके वो बताते हैं कि देखो इसमें ये कमी है, इसको दूर करना चाहिए, हमारी असहमति है, हम कंसेंट, हम इसके से सपोर्ट में नहीं है, ठीक है। तो ऐसे में वो प्रेशर बनाते हैं स्टेट के ऊपर, सॉरी सेंटर के ऊपर कि आप इसकी जो गलत चीजें इनको चेंज कर दीजिए, अगर चेंज नहीं करोगे तो हम लोग प्रोटेस्ट करते रहेंगे। वो मना नहीं कर सकते, एग्जीक्यूट तो अल्टीमेटली उनको करना पड़ेगा, लेकिन वो अपनी तरफ से कोशिश करते हैं कि जितना ज्यादा हो सके हम उसको हम चेंज करवा सके, जैसे फार्मर बिल उस चीज में हुआ है ना। तो इस चीज को समझना है कि पार्लियामेंट पूरे इंडिया के लिए का, कानून बना सकता है। और टेरिटरी ऑफ इंडिया का मतलब क्या है? टेरिटरी ऑफ इंडिया के अंदर तीन चीजें आती हैं। टेरिटरी ऑफ इंडिया के अंदर पहला सारे के सारे स्टेट्स आ गए, सारी की सारी यूनियन टेरिटरीज आ गई, और कोई भी ऐसी टेरिटरी, ठीक है, जिसको इन फ्यूचर इंडिया में इंक्लूड किया जा सकता है, सम्मिलित किया जा सकता है वो एरिया। ये तीनों की तीनों चीजें टेरिटरी ऑफ इंडिया के अंदर में आ गई, ठीक है। तो ये एक लार्जर एक्सप्रेशन है टेरिटरी ऑफ इंडिया, ठीक, यूनियन ऑफ स्टेट्स के मुकाबले टेरिटरी ऑफ इंडिया एक लार्जर एक्सप्रेशन, इन सभी के ऊपर वो एप्लीकेबल होगा। अब जब सेंटर पूरे इंडिया के लिए बना सकते हो तो अब क्वेश्चन ही आता है कि स्टेट किसके लिए कानून बनाएगा भाई, राज्य भी तो बनाएगा, स्टेट किसके लिए बनाएगा? तो स्टेट की पावर थोड़ी सी लिमिटेड है, इस चीज को समझना है, ठीक है। स्टेट जो है, state legislature can make laws for the whole और any part of the state only. केवल अपने स्टेट के अंदर ही वो लॉज बना सकता है, कानून बना सकता है, पूरे इंडिया के लिए नहीं बना सकता, अपने स्टेट के बाहर किसी अदर स्टेट के लिए भी नहीं बना सकता। फॉर एग्जाम्पल समझिए, मान लेते हैं कि हरियाणा एक स्टेट है, अब उसने एक बिल बनाया कि भाई हम अपने यहां पर अब जॉब्स में, प्राइवेट जॉब में 50% रिजर्वेशन हम रखेंगे विमेन्स का, ठीक है। मान लेते हैं कि बिल उन्होंने बनाया, एक उस बिल को बनाया, पास कर दिया और वो एक्ट बन गया, कानून बन गया, लॉ बन गया कि 50% reservation for womens in private sector. तो वो जो लॉ है ना, वो केवल और केवल ओनली हरियाणा तक एप्लीकेबल रहेगा, हरियाणा की बाउंड्री के बाहर वो एप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि हर स्टेट के पास ये पावर है कि वो अपने स्टेट के लिए, अपनी सिचुएशन के अकॉर्डिंग, अपनी कंडीशंस के अकॉर्डिंग अपना लॉ बनाए। सेम लॉ स्टेट का, एक स्टेट का अदर स्टेट में हो सकता है कि बिल्कुल यूजलेस हो जाए, है ना, काम का ही ना करे, क्योंकि डाइवर्सिटी इतनी है, चीजों में इतना ज्यादा चेंज आ जाता है, है ना। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं उत्तर प्रदेश ने एक लॉ बनाया फ्लड कंट्रोल को लेकर के, और अब आप उसको कहो कि राजस्थान में लगा दो तो वो तो यूजलेस है, क्योंकि राजस्थान में तो पानी की ऑलरेडी कमी है, तो वहां पर तो किसको ड्राउट कंट्रोल को लेकर के लॉ बनाने की जरूरत है, सूखा बनाने की जरूरत, सूखे रोकने को बनाने की जरूरत है, है ना। तो दोनों अपोजिट हो जाते हैं। तो इसलिए कंडीशंस अलग हैं, सिचुएशन अलग है। तो कॉन्स्टिट्यूशन ने स्टेट्स को ये पावर दी कि आप अपने अकॉर्डिंग अपने स्टेट के लिए लॉज बना सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन जो बहुत इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं, बहुत इंपॉर्टेंट मामले हैं, जिसमें कंप्लीट कंट्री में एक यूनैनिमस चीजें होनी चाहिए, यूनैनिमिटी होनी चाहिए, इंटीग्रिटी बनाए रखी जा सके ताकि अखंडता को बनाए रखा जा सके, ऐसी चीजें पार्लियामेंट के पास है, उन पर लॉ बनाने का काम जो है वो पार्लियामेंट करेगी। वही सेंट्रल लिस्ट, यूनियन लिस्ट के अंदर सारे के सारे सब्जेक्ट हैं, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखना। सेम यही चीज है जो मैंने आपको बताया कि the laws made by state legislature are not applicable outside the state, ठीक है, इस चीज को ध्यान करना है। अगला, the parliament alone can make extra territorial legislation, ठीक। अब ऐसा नहीं है कि पार्लियामेंट की लॉ मेकिंग की पावर भी जो है एकदम कंप्लीट है, एब्सोल्यूट है ना।
Constitution places certain restrictions on the plenary territorial jurisdiction of the parliament. Parliament के ऊपर भी थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं, कौन कौन सी है उनको हम समझ लेते हैं। सबसे पहले चीज, ठीक है, अगर आपको ऐसे लगता है ना कई बार मैक्सिमम स्टूडेंट्स, जैसे हमने अभी पहली लाइन पढ़ी तो आपको लगा कि यार कि पार्लियामेंट ने तो लॉ बनाया तो पूरे इंडिया पे एप्लीकेबल होगा, लागू होगा, मानना पड़ेगा, वो बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस हर जगह होते हैं, अपवाद जो होते हैं वो हर जगह होते हैं। तो यहां पर भी कुछ एक्सेप्शंस आपको एक तरीके से देखने को मिलेंगे पार्लियामेंट्री लॉ को लेकर के। सबसे पहला एक्सेप्शन क्या है? In other words the laws of parliament are are not applicable in the following areas. पहला, the president can make regulations for the peace, progress and good government of the five union territories. अब इसको थोड़ा सा कम कर लेना है, फाइव की जगह इसको फोर कर लेना है। फोर क्यों मैं आपको बताता हूं, ठीक है। यहां पर फाइव यूनियन टेरिटरीज लिखी है ना, तो इसको आपको फोर कर लेना है। कौन कौन से हैं? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, ये होगी वन यूनिट वन, लक्षद्वीप ये हो गया सेकंड, ठीक है, दादर नागर हवेली और दमन एंड दीव, इन दोनों को अभी कंबाइन कर दिया गया, ज्वाइंट कर दिया गया, तो ये एक ही यूनियन टेरिटरी अब बन गई है, पहले दो दो थी, और लद्दाख, ठीक है, तो ये हो गया फोर्थ, ठीक। तो बुक के अंदर थोड़ा सा कि आ, क्या होता है ना कि अपडेट नहीं हो पाते कई बार टाइमली, और जबकि करंट की चीजें आपको रेगुलर अपडेट करनी होती है, तो वो क्लास देखने वालों का बेनिफिट यहां पर हो जाता है। जो क्लास नहीं देखते और केवल हीरो बनते थे ना, हीरो की बुक पढ़ ले, अरे वाह हम तो सब कुछ पता चल गया, आ गया, टीचर तो ऐसे ही है, क्या पढ़ कर करना, टाइम वेस्ट कर। तो कई लोग बोलते हैं और इतनी लंबी क्लास देख करके टाइम वेस्ट क्यों करें, टाइम वेस्ट होता है। तो बन जाओ भाई, फिर वैसे बन जाओ, गलत चीजें करो, बिना अपडेट के पढ़ो, आंसर में आकर पूछा जाएगा तुम ऐसे लिख करके आओगे, पांच लिख करके आओगे, फाइव लिख करके आओगे, है ना। तो क्लासेस में आपको एक्सप्लेनेशन के साथ साथ चीजों को करेक्शन भी हो जाता है, तो इसको करेक्ट कर लेना है कि अभी चार ये यूनियन टेरिटरीज यहां पर मिलेंगे आपको, फाइव नहीं है, अभी चार हो गई है, ठीक है। इन चार यूनियन टेरिटरीज के लिए प्रेसिडेंट जो है वो रूल रेगुलेशन बना सकता है, किन बेसिस पर? पीस, प्रोग्रेस और गुड गवर्नेंस, ठीक है। इन क्षेत्रों के लिए जब प्रेसिडेंट के पास पावर है, तो अब ये मान करके चलिए प्रेसिडेंट का मतलब ये नहीं है कि प्रेसिडेंट अपनी मर्जी से करेगा। प्रेसिडेंट ये जो लॉज बनाएगा ना, रेगुलेशंस बनाएगा, ये आर्टिकल 74 के अंडर में करेगा। आर्टिकल 74 क्या करता है? Council of ministers headed by prime minister, उसके रिकमेंडेशंस पर यह काम करेगा। यानी कि अल्टीमेटली इन चारों यूनियन टेरिटरीज के लिए रेगुलेशंस बनाने का जो अल्टीमेट पावर जो चली जाती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चली जाती है, है ना। सेंट्रल गवर्नमेंट की रिकमेंडेशंस पर प्रेसिडेंट ये सारी की सारी चीजें यहां पर करते हैं। अब मान लेते हैं आपको ने देखा कि एक कानून है, एक लॉ है, पार्लियामेंट ने बना दिया, वो पूरे इंडिया के लिए बना दिया। अब दूसरी तरफ हम यहां पर यह भी बोल रहे हैं कि इन चार यूनियन टेरिटरीज में प्रेसिडेंट भी रेगुलेशन बना सकता है। तो ऐसे में क्या होगा, मान लेते हैं कि एक ही चीज पर, किसी सब्जेक्ट पर पार्लियामेंट का भी लॉ है और प्रेसिडेंट ने भी कुछ रेगुलेशन बना रखे हैं, तो इसको समझना, a regulation so made has the same force and effect as an act of parliament. Same force और सेम इफेक्ट हो गया, ये चीज ध्यान रखिए। यानी कि एग्जीक्यूटिव के पास लेजिस्लेटिव पावर्स एक तरीके से है ना, इक्विवेलेंट लेजिस्लेटिव पावर्स इन चार यूनियन टेरिटरीज में देखने को मिल जाती है, आपको अलग से एक्ट बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। It may also repeal और amend any act of parliament, इस लाइन को भी वो कर लेना, in relation to these union territories, ठीक है। यानी कि प्रेसिडेंट के पास ये पावर है कि पार्लियामेंट ने कोई एक्ट बनाया, वो उस एक्ट को इन यूनियन टेरिटरीज के रिलेशन में चेंज कर सकता है, ठीक है, उसको संशोधित कर सकता है, निरसित कर सकता है। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि पार्लियामेंट ने एक एक्ट बनाया और वो एक्ट बनाने के लिए उन्होंने ये डिसाइड कर दिया कि पूरे इंडिया में हम कहीं पर भी पुलिस नहीं रखेंगे, ठीक है, एक एक्ट बना लिया कि पूरे इंडिया में हम कहीं पर भी पुलिस नहीं रखेंगे। अब ऐसे में फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि प्रेसिडेंट को लगता है कि यार ये एक यूनियन टेरिटरी जो हमारे पास है, इस यूनियन टेरिटरी के अंदर आउटसाइड समुद्र से जो है ना, वहां से सी के रास्ते स्मगलिंग हो सकती है, स्मगलिंग की बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो, हो रही है, है ना, और भी ऐसी प्रॉब्लम्स हो रही है जिससे नेशनल इंटरेस्ट को खतरा है। तो प्रेसिडेंट क्या करेगा, प्रेसिडेंट को लगता है कि भैया इस यूनियन टेरिटरी के अंदर हमें मिलिट्री भी रखने की रिक्वायरमेंट है, इसमें हमें ताकि यहाँ का लॉ एंड ऑर्डर बना रहे तो इसके लिए हमें यहाँ पर पीस बनी रहे, उसके लिए हमें पुलिस भी बना करके रखने की रिक्वायरमेंट है। तो प्रेसिडेंट क्या करेगा, जो पार्लियामेंट का जो एक्ट है उसको इस यूनियन टेरिटरी के लिए निरसित कर देगा, रिपील कर सकता है। वो कहेगा कि भैया ये इस यूनियन टेरिटरी पर एप्लीकेबल नहीं होगा, आप पूरे इंडिया से पुलिस हटा लो चाहे, लेकिन इस यूनियन टेरिटरी में पुलिस रिक्वायर्ड है तो हम यहां पर यूनियन टेरिटरी में पुलिस रखेंगे। इसका मतलब ये है, ठीक है। और वो चाहे तो इसमें थोड़ा अमेंडमेंट भी कर सकता है, थोड़ा चेंज के साथ भी लग सकता है, ठीक। वो यूं भी डिसाइड कर सकता है कि यार चलो हम पूरा बहुत ज्यादा पुलिस स्टेशन ना बनाकर केवल बॉर्डर एरिया के ऊपर हम थोड़ा से पुलिस की चेक पोस्ट बनाएंगे, बाकी नहीं, बाकी सेम प्रोविजन। तो ये पावर प्रेसिडेंट के पास आ जाती है। अब जब भी मैं प्रेसिडेंट का नाम लूं यहां पर, तो प्रेसिडेंट का नाम का मतलब है central government, council of minister और प्राइम मिनिस्टर, क्योंकि आर्टिकल 74 यहां पर पीछे से वर्क करता है, उनके अकॉर्डिंग चीजें यहां पर होती है, ठीक। होपफुली आपको समझ में आया होगा जो चीज मैंने यहां पर समझाने की कोशिश करी।
अब इसके बाद एक पॉइंट तो ये हो गया, दूसरा पॉइंट और देखना है आपको, इसको भी समझ लेते हैं कि ये क्या चीज है। सेकंड, सेकंड पॉइंट पर आते हैं भाई, ये है second point. The governor is empowered to direct that an act of parliament does not apply, इसको भी ध्यान रखिए, to a scheduled area in the state और apply with specified modification and exceptions. अब हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दो शेड्यूल्स हैं, आप देखना, एक शेड्यूल नंबर 5, एक शेड्यूल नंबर 6, ठीक है। जब हम बात करते हैं तो एक फिफ्थ शेड्यूल है और एक सिक्स्थ शेड्यूल है। बेसिकली इसमें सारे के सारे शेड्यूल एरियाज के बारे में आपको डिस्क्रिप्शन देखने को मिलेगा, और खास करके ये सारे ऐसे एरियाज हैं जहां पर अभी इतना ज्यादा डेवलपमेंट नहीं हो पाया है, और वहां पर डेवलपमेंट करने के लिए और प्रोग्रेस करने के लिए लोकल लेवल पर पार्टिसिपेशन देने की रिक्वायरमेंट है। कुछ स्पेशल कंडीशंस हैं वहां पर, तो उन स्पेशल कंडीशंस को फुलफिल करने के लिए गवर्नर को पावर दी गई है कि अगर गवर्नर चाहता है जो शेड्यूल एरिया है उन शेड्यूल एरियाज में वो पार्लियामेंट के एक्ट को रिस्ट्रिक्ट कर सकता है, कह सकता है कि भैया पार्लियामेंट ने एक एक्ट बनाया, हम इसको एप्लीकेबल नहीं करेंगे। फॉर एग्जाम्पल इसको भी समझिए, मैं आपको समझा देता हूं, इसको समझते हैं। देखिए क्या है, आ, इसको एक एंड में ले जाकर समझाऊं, पहले ये रीड कर देता हूं। The governor of Assam may likewise direct that an act of parliament does not apply to a tribal area autonomous district in the state और apply with specified modification and exceptions. इस चीज को समझ लीजिए। अब मैं आपको इन दोनों का ही एक एसेंस समझा देता हूं। एक एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं कि पार्लियामेंट ने एक एक्ट बनाया और वो एक्ट बना करके दो एक ये हाइपोथेटिकल सिचुएशन मैं बता रहा हूं, इसको रियल मत समझना, जो एक्ट बता रहा हूं ऐसा मत समझना कि ऐसा हो जाएगा। मैंने आपको एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन बताई है। पार्लियामेंट ने एक एक्ट बनाया और उसने कहा कि हमें इंडस्ट्री लगानी है हर स्टेट के अंदर, और इंडस्ट्रीज लगाने के लिए हमें बहुत बड़े लेवल पर लैंड एक्वायर करनी है, ठीक है। और ऐसी लैंड एक्वायर पार्लियामेंट जिस जो नोटिफाइड है, जो पसंद है उस जगह को वो कर देगी, कोई भी उसको मना नहीं कर सकता है, ठीक है। हर डिस्ट्रिक्ट से पार्लियामेंट को ने एक रूल बना दिया कि हर डिस्ट्रिक्ट में इंडस्ट्री लगाने के लिए वहां पर एक बहुत बड़ी लेवल पर लैंड जो है उसको पार्लियामेंट को लेना पड़ेगा, ठीक है। अब ये तो इन्होंने यहां पर बना दिया, लेकिन अब ऐसे में शेड्यूल्ड एरियाज के अंदर गवर्नर को यूं लगता है कि यार ये पार्लियामेंट का एक्ट अगर इन शेड्यूल्ड एरियाज में हम अप्लाई करेंगे तो हो सकता है कि यहां पर ट्राइबल पीपल्स के राइट्स का वायलेशन हो जाए, उनके साथ डेवलपमेंट होने के बजाय उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होना शुरू हो जाए, एक बड़े लेवल पर विस्थापन हो जाए, है ना, उनको जमीन, उनके जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनसे उनको छीन करके अलग हो जाना पड़े। तो उनको लगता है कि यार ये चीजें तो गलत है, ये चीजें नहीं होनी चाहिए, है ना, क्योंकि शेड्यूल्ड एरियाज में डेवलपमेंट के लिए पार्टिसिपेशन और उनकी अनुमति, उनकी परमिशन जरूरी है, स्पेशल प्रोविजन करने। तो ऐसे में गवर्नर क्या कह सकता है, गवर्नर ये बोलेगा कि भैया ये जो शेड्यूल्ड एरियाज है ना, इनमें पार्लियामेंट का एक्ट अप्लाई नहीं होगा, हम यहां पर अप्लाई नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि शेड्यूल्ड एरियाज के लिए स्पेशल कंडीशंस हैं, तो यहां पर ये अप्लाई नहीं किया जा सकता है। तो ये पावर है, वो उसको मना कर सकता है। ये एक्सेप्शन है, नॉर्मल सर्कमस्टांसेस नहीं है, ये एक्सेप्शन है। बाकी अदर स्टेट इस तरीके से चीजों को लिए मना नहीं कर सकते, लेकिन इस एरिया में गवर्नर के पास ये पावर दी गई है कि वो कर सकते हैं। अब गवर्नर को लगता है कि यार कि पूरा एक्ट जो पूरे प्रोविजन है उसको रिस्ट्रिक्ट करने के बजाय उनमें कुछ एक दो बिंदु, एक दो मेजर मेजर पॉइंट है जो ज्यादा खराब है, अच्छे नहीं है इस एरिया के लिए, तो वो क्या कर सकता है कि उन एक दो पॉइंट्स को भी मॉडिफाई कर सकता है, मॉडिफाई करके भी यहां पर अप्लाई करवा सकता है कि देखो भैया ये ये पॉइंट यहां पर एप्लीकेबल नहीं होंगे, बाकी हम अप्लाई अप्लाई कर देते हैं, बाकी हम एग्जीक्यूट कर लेते हैं। तो ये पावर जो है वहां पर गवर्नर के पास आ जाती है, ठीक है। <clears throat> अब यहां पर भी समझिएगा मेरे दोस्त, अब इधर भी आप जब गवर्नर का नाम सुनते हैं ना तो आपको लगेगा गवर्नर, गवर्नर तो स्टेट का कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, राज्य का, एज ए होल कंट्री, जो कंट्री वाला स्टेट जिसको हम रेफर करते हैं उसका नहीं, एक राज्य का हेड है, और वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और यानी कि सीएम, चीफ मिनिस्टर, इनके रिकमेंडेशंस पर वर्क करता है। लेकिन ये चीज ध्यान रखनी है कि यहां पर भी गवर्नर, जब इस तरीके की पावर गवर्नर को दी जाती है, ये स्पेशल प्रोविजन, स्पेशल पावर्स जब गवर्नर को दी गई हैं, तो यहां पर सीएम का और स्टेट की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का कोई लेना देना नहीं रहता है। यहां पर भी गवर्नर जो है वो यूनियन, सेंटर गवर्नमेंट जो है ना, उसके डायरेक्शंस पर वर्क करता है। क्योंकि आपको याद होना चाहिए कि गवर्नर की अपॉइंटमेंट और उसको उसकी पोस्ट से हटाना, रिमूवल, ये सारा का सारा सेंटर के थ्रू किया जाता है, प्रेसिडेंट करता है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के रिकमेंडेशंस यानी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और पीएम के रिकमेंडेशंस पर ही सारी चीजें होती हैं। तो अल्टीमेटली उनके एजेंट की तरह वर्क करते हैं ये, ठीक है। और यहां पर इनको स्पेशली पावर भी दे दी गई है कि आप भाई ये इस तरीके से करें, तो उनका कंसेंट भी यहां पर रहता है। यहां का गवर्नर थोड़ा सा पावरफुल होता है शेड्यूल्ड एरियाज में और कुछ स्टेट्स के जो कुछ एरियाज के लिए वहां पर जो गवर्नर है वो तो उसके पास कुछ पावर्स एक्स्ट्रा रहती है, ठीक है। सेम राष्ट्रपति के पास भी ऐसी पावर है, president enjoys the same power with respect to tribal areas, autonomous district in Meghalaya, Tripura and Mizoram. Basically fifth and sixth schedule के लेकर के यहां पर यह बात की गई है। तो ये कुछ ऐसी रिस्ट्रिक्शंस थी, कुछ ऐसी, अ, चीजें थी जो पार्लियामेंट के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाता है। कॉन्स्टिट्यूशनली है, ऐसा नहीं है कि एवं ही किसी ने बनाया, संविधान रिस्ट्रिक्शन लगाता है। तो पार्लियामेंट के लॉज को इन एरियाज में अप्लाई करने से रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है, और ये रिस्ट्रिक्ट करने का काम या तो प्रेसिडेंट करेगा या गवर्नर करेगा, इन दोनों के पास ही इस तरीके की पावर है। अब आपसे प्रीलिम्स में एक क्वेश्चन लाइन दे दी जाएगी, आप मतलब क्वेश्चन तो एक बड़ा लंबा सा आएगा, तीन चार स्टेटमेंट्स रहेंगी, लेकिन उन स्टेटमेंट्स में से एक लाइन आपको दे दी जाएगी और लाइन में यह दे दिया जाएगा कि, अ, no parliamentary law can be repealed by a governor in any circumstances, in any state और इन एनी एरिया। इस तरीके से आपको सवाल दे दिया जाएगा। तो अब आप यस और नो में बता दीजिए कि ये स्टेटमेंट सही होगी कि गलत होगी, यस और नो। चलिए कमेंट बॉक्स में मेरे सारे प्यारे दोस्त, अच्छे दोस्त हैं आप सब लोग, इंटेलिजेंट है, समझदार हैं, कमेंट बॉक्स में आंसर देख करके बताएंगे, ठीक है, यस और नो। और वो सारे स्टूडेंट्स जो सीरियसली पढ़ते हैं, कमेंट्स की चैटिंग में नहीं आते, वो लोग आंसर देने के लिए चैट में जरूर आया करें। एक बार आंसर देख करके फिर चैट बंद कर दो, फिर क्लास देखने लग जाओ, लेकिन आंसर जरूर दो, क्योंकि इससे भी आपका भी एक जो है ना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, आपकी भी प्रैक्टिस होगी। तो यस नो और इस तरीके के आंसर देने में आपको कोई भी आ, मतलब आलस <laughs> नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब मुद्दे पर आते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लेजिस्लेटिव सब्जेक्ट्स। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप का एरिया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। यहां से क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट समझना। आजकल आईपीएल चल रहा है तो आईपीएल चलते चलते ऐसे मत समझ लेना कि मुंबई इंडियंस लिखा है, मुंबई इंडियंस के फैन सारे, फिर बाकी टीम्स के फैन वो सारे के सारे आ करके मेरे को कर रहे हैं कि सर आप तो बार बार एम आई एम आई लिखते हो, सर सी एस के भी लिखो, सर आर सी भी लिखो, सर अब तो लखनऊ भी आ गई, सर उसको भी लिखो, गुजरात की भी आ गई उसको भी लिखो, वो उनका नाम भी लिखो। <laughs> तो ऐसे नहीं है, मोस्ट इंपोर्टेंट इसका मतलब होता है, है ना। मैंने एक क्लास ली थी, ठीक है, आ, ऐसे ही कुछ क्लास में मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें बता रहा था, और उसमें मैंने स्टार्टिंग में बता दिया था कि भाई एम आई लिखूंगा मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट, आई लिखूंगा मतलब इंपॉर्टेंट, ठीक है, और ऐसे ही इस तरीके से। तो कई सारे एरियाज पे मैंने M I M I M I कर रखा था कि भाई ये एम आई है, एम आई एम आई। तो एक कोई बच्चा नया एकदम से बीच में से ज्वाइन हुआ और ज्वाइन होकर के बीच में आकर के एम आई एम आई देखा, इंस्टा पर आकर के मेरे को मैसेज कर रहा कि सर आप मुंबई इंडियंस के बहुत बड़े फैन है क्या सर, सर आपको पसंद है क्या मुंबई इंडियंस? मैंने बोला नहीं, ऐसी क्या बात थी। बोले सर आप हर जगह एम आई एम आई लिखते हो। <laughs> तो मैंने उसको मैं क्या समझाया कि भाई ये एम आई का मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर कोई टीम का डिवीजन नहीं हो रखा है। चलो अब लेजिस्लेटिव पावर्स को हम देख लेते हैं कि क्या लेजिस्लेटिव पावर्स है। हमारी कॉन्स्टिट्यूशन की जो सेवंथ शेड्यूल है ना, अगर हम बात करते हैं three fold distribution of legislative subjects देखने को मिलते हैं सेवंथ शेड्यूल में। सातवीं अनुसूची में तीन कौन कौन से हैं, एक यूनियन लिस्ट, ठीक है, दूसरी है कंकरेंट लिस्ट, और सॉरी दूसरी है स्टेट लिस्ट और तीसरी है कंकरेंट लिस्ट, ठीक। ये देख लीजिए, सूची वन, सूची टू, सूची three, list one union list, list two state list, list three concurrent list, ये चीजें आपको देखने को मिलता है। अब जब हम यूनियन लिस्ट की बात करते हैं तो यूनियन लिस्ट में एक्सक्लूसिव पावर्स हैं, किसके पास? पार्लियामेंट के पास, लॉ मेकिंग की। एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिव का मतलब बस केवल और केवल पार्लियामेंट ही कर सकते हैं। जैसे हिंदी फिल्मों में वो प्रेमी आशिक होते हैं ना, डायलॉग मारते हैं और डायलॉग मार के बोलते हैं तू सिर्फ मेरी है, है ना, तू है मेरी किरण, शाहरुख खान वाला फिल्म का जो डायलॉग है वो गाना है, तू हाँ कर या ना कर, है ना, तू है मेरी। तो इस तरीके से वो एक्सक्लूसिव राइट मांगते कि ये तो हमारा एक्सक्लूसिव है, हमारा ही हक है। तो यहां पर भी पार्लियामेंट का एक्सक्लूसिव राइट है, इधर कॉन्स्टिट्यूशनली एक्सक्लूसिव राइट है कि सेंटर लिस्ट में, यानी कि यूनियन लिस्ट जिसको हम सेंटर लिस्ट भी बोल देते हैं नॉर्मल बोलचाल की भाषा में, तो उसके ऊपर जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उन सारे सब्जेक्ट्स में वर्क करने की पावर जो है, उस पर लॉ बनाने की पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास है। 2019 तक अगर हम बात करते हैं तो जब तक जीएसटी वाला जो मामला था उससे थोड़ा पहले तक की बात करते हैं तो सेंटर लिस्ट के ये सब्जेक्ट है, मेन मेन चीजें हैं इसके अंदर। जैसे अगर हम बात करते हैं डिफेंस है, बैंकिंग है, फॉरेन अफेयर है ना, इंश्योरेंस, कम्युनिकेशन, जो पूरे इंडिया के लिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं, नेशनल इंटरेस्ट के लिए, नेशनल सिक्योरिटी के लिए, इंटीग्रिटी के लिए, डेवलपमेंट के लिए रिक्वायर्ड है, वो सारे सब्जेक्ट्स जो हैं वो यूनियन लिस्ट के अंदर डाले हुए हैं, ठीक है। अब इस चीज को ध्यान रखना कि बाकी सेकंड लिस्ट जो है वो है स्टेट लिस्ट। अब स्टेट लिस्ट के बारे में एक्सक्लूसिव नहीं आएगा, है ना। आपको लगता है कि यूनियन लिस्ट में तो सेंटर एक्सक्लूसिवली का बना सकता है पार्लियामेंट, लेकिन जब यूनियन लिस्ट के लिए एक्सक्लूसिवली पार्लियामेंट कानून बना सकता है, तो हम तो यहां पर डिवीजन ऑफ पावर्स की बात कर रहे हैं। तो यहां पर जैसे यूनियन लिस्ट है ऐसे स्टेट लिस्ट भी है। तो काफी लोगों को ये लगता है कि स्टेट लिस्ट होने का मतलब कि वो सारी की सारी पावर स्टेट लिस्ट पे एक्सक्लूसिव स्टेट के पास जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं है। इस चीज को समझना है, ठीक है, ये गलत है। स्टेट लिस्ट में मामला थोड़ा सा अलग है, क्योंकि अगर आपने वो फेडरल स्ट्रक्चर वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको Centre-State Relations बड़े इजीली समझ में आएंगे, क्योंकि फेडरल स्ट्रक्चर में मैंने आपको ये चीजें डिफाइन की है बहुत डिटेल से पिछले चैप्टर में। The state legislature has in normal circumstances exclusive powers to make laws with respect to any of the matters enumerated in the state list. In normal circumstances, दो चीजें हैं यहां पर, एक्सक्लूसिव पावर और नॉर्मल सर्कमस्टांसेस। यहां पर स्टेट की तरह, यूनियन की तरह ऐसे नहीं लिखा हो जैसे लास्ट में यहां पर लिखोगे parliament has exclusive power to make law with respect to any of the matters enumerated in the union list. यहां पर ये लाइन है और यहां पर स्टेट वाली में इन नॉर्मल सर्कमस्टांसेस। तो इन नॉर्मल सर्कमस्टांसेस का मतलब है कि कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे भी हो सकते हैं जो नॉर्मल नहीं है, एक्सेप्शंस हो सकते हैं, अपवाद हो सकते हैं। तो यहां पर पांच एक्सेप्शंस निकल करके आते हैं, पांच एक्सेप्शन निकल करके आते हैं, आर्टिकल 249, 252, 253, आर्टिकल 2 352 और आर्टिकल 356। यानी कि ये ऐसे एक्सेप्शंस है जिसमें पार्लियामेंट एक्ट बना सकते हैं, उनको हम आगे देखेंगे। लेकिन यहां पर मतलब ये हुआ कि कंप्लीट, कंप्लीटली एक्सक्लूसिव पावर नहीं है, केवल नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में एक्सक्लूसिव पावर्स है, ठीक है। और ऐसे नॉर्मल सर्कमस्टांसेस के अलावा जो ऐसे एक्सेप्शंस है वो ऐसे एक्सेप्शंस इंडिया में आते रहते हैं, नॉर्मली आते रहते हैं। इसमें बेसिकली कुछ मेन मेन जो सब्जेक्ट है, जैसे लॉ एंड ऑर्डर हो गया, public and public order, police इनके पास होती है, है ना, public health, sanitation, agri agriculture etcetera etcetera, local government, ये बेसिकली स्टेट लिस्ट के अंडर में सब्जेक्ट है। अब तीसरी जो लिस्ट है उसको बोला जाता है कंकरेंट लिस्ट, समवर्ती सूची उसको कहा जाता है। और कंकरेंट लिस्ट में क्या कर सकते हैं, both the parliament and state legislature can make laws with respect to any of the matters enumerated in the concurrent list. अब मामला यह है कि इसमें कंकरेंट लिस्ट के अंदर जितने भी सब्जेक्ट है उसके ऊपर पार्लियामेंट भी एक्ट बना सकती है और स्टेट भी एक्ट बना सकती है। अब मुद्दा यह है कि उसमें मानेगा किसका, एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, फैमिली के एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है।
फैमिली में मान लेते हैं दो पर्सन हैं, दो हेड हैं, मम्मी पापा हैं, एक ए है एक बी है, ठीक है। अब मान लेते हैं इनके तीन नन्हे नन्हे प्यारे प्यारे क्यूटू से बच्चे हैं, ठीक है, तीन क्यूट क्यूट से प्यारे प्यारे से बच्चे हैं। अब इन दोनों ने इनके लिए, ये दोनों के लिए, दोनों के बच्चे हैं तो दोनों की प्रॉपर्टी हो गई, दोनों को राइट है इनके लिए डिसाइड करने का, ठीक है। अब मान लेते हैं कोई एक इशू है, कोई मुद्दा आ गया कि इनके स्कूल में, कि इनको भाई कौन से स्कूल में भेजेंगे, इन तीनों बच्चों को हम कौन से स्कूल में भेजें। अब ऐसे में इन दोनों के बीच में डिस्प्यूट हो गया है ना, तो ये दोनों ए नंबर जो है ये कहता है कि भैया मैं तो सेंट्रल, मैं तो उसको इनको भेजूंगा केंद्रीय विद्यालय में, और इनका बी नंबर के जो पेरेंट हैं ये इनको बोलते हैं कि यार मैं तो केवी में नहीं भेजेंगे, गवर्नमेंट स्कूल में नहीं भेजूंगा, मैं इनको भेजूंगा प्राइवेट कोई इंटरनेशनल टाइप के स्कूल में मैं भेजूंगा, भेजूंगी या भेजूंगा, मतलब कोई भी हो सकता है irrespective of gender A B में, ठीक है। अब मामला फंस गया, बच्चे तो इन दोनों के, राइट इन दोनों के पास ही है कि भैया इन दोनों के लिए आप डिसाइड करें क्या करें, लेकिन अब दो, ये जिन दोनों के पास इनका राइट है वो दोनों ही आपस में एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। अब किसका डिसीजन माना जाएगा, वैलिड किसका डिसीजन होगा? तो ऐसे में ये देखा जाएगा कि इन दोनों में से कौन ज्यादा पावरफुल है, और इंडिया में पावरफुल का मतलब अर्निंग कौन ज्यादा करता है, पैसा कौन कमा रहा है। मान लेते हैं कि बी पर्सन है, ये बहुत अच्छी अर्निंग करते हैं, ये वेल्दी है खूब, और ए पर्सन है वो अभी हाउस होल्ड तक है या अभी उतना अर्न नहीं कर पा रहे हैं। तो अल्टीमेटली ये डिस्प्यूट होने के बावजूद फाइनल डिसीजन बी का हो जाएगा, क्योंकि ये ज्यादा पावरफुल है, मोर पावरफुल है। सेम चीज अप्लाई होती है Centre-State Relations में भी कंकरेंट लिस्ट में। मान लेते हैं कि ये कंकरेंट लिस्ट है, ठीक है, ये कंकरेंट लिस्ट है, ये हम मान लेते हैं कि स्टेट है, ठीक है, और इसको हम मान लेते हैं कि यूनियन है, सेंटर है, ठीक। इन दोनों ने कंकरेंट लिस्ट के ऊपर कोई सब्जेक्ट के ऊपर कोई लॉ बनाया, इन दोनों के बीच में उसको लेकर के डिस्प्यूट हुआ, कॉन्ट्राडिक्शन हुआ, तो ऐसे में स्टेट का जो है लॉ वो एप्लीकेबल नहीं होगा, यूनियन का लिस्ट लॉ जो है, सेंटर का लॉ है, ये ओवर पावर कर जाएगा, ये माना जाएगा, ठीक है। समझे कि नहीं समझे? एक थोड़ा सा एग्जांपल समझाए। अब ऐसा मत समझ लेना कि ऐसे ही कर दिया। नॉर्मली फैमिली के अंदर अगर रियलिटी में इस तरीके की कभी कोई सिचुएशन आएगी तो फीमेल थोड़ा इसमें एक्स्ट्रा एज पे रहते हैं, वो अपने बच्चों को लेकर के वो जो उनका डिसीजन है फुल एंड फाइनल हो जाता है। पहले सिचुएशन थोड़ी अलग थी, पहले आज भी मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है, लेकिन पहले बहुत ज़्यादा मेल डोमिनेटिंग सोसाइटीज होती थी, लेकिन अब चीज़ें इक्वालिटी की तरफ धीरे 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 आगे चलती जा रही हैं। और अब तो अगर आप एक मैरिड लाइफ में है और डिसीजन मेकिंग करनी है, और वो भी खास करके बच्चों को लेकर के, तो हमने तो हमारे दोस्तों के और रिलेटिव्स के एक्सपीरियंस से चीज़ें सीखी हैं, देखा है, तो वहां पर तो भाई अगर आपको <laughs> शांतिपूर्ण अगर आपको जीवन जीना है तो जैसे आप के फीमेल पार्टनर जो बोल रहे हैं उनको चुपचाप एक्सेप्ट कर लो, मान लो कि हाँ भाई माते आपकी ही है, आप जैसे कहेंगे हम वैसा करेंगे, आपके आगे हम हारे, है ना, आप सर्वशक्तिमान पावरफुल सुपर पावरफुल है, <laughs> वो चीजें हो जाएंगी। और अल्टीमेटली बच्चों को लेकर के उनके अंदर एक ज्यादा केयर का वो रहता है, है ना, मेल्स के मुकाबले। ऐसा कोई यूनिवर्सल फैक्ट नहीं, लेकिन बहुत सारे रिसर्चेज ऐसे बताते हैं, तो वो ज्यादा केयर करते हैं अपने बच्चों के लिए, अपने ज्यादा टाइम भी जो है एक फीमेल अपने बच्चों को ज्यादा टाइम भी डेडिकेट करते हैं। लेकिन ऐसा मत समझ लेना कि सब लोग सोचने लगे कि सर आप तो फीमेल्स का वो सपोर्ट करो, मेल का नहीं कर रहे। मेल भी करते हैं, फीमेल भी करते हैं, लेकिन जो एक ट्रेंड है, जो रिसर्चेज हैं, रिसर्च के रिपोर्ट्स है, उनके बेसिस पर मैं आपको बता रहा हूं। तो यहां पर भी सेम वही चीज आ गई, यहां पर भी सेंटर पावरफुल हो जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ सब्जेक्ट हैं, ऐसे सब्जेक्ट जो दोनों जिसके ऊपर वर्क कर सकते हैं, ठीक है। अब एक चीज इंपॉर्टेंट चीज समझना है, जो इंपॉर्टेंट क्या है उसको बड़े ध्यान से समझिएगा। एक टाइम आया 1942 के अंदर, the 42nd Amendment Act of 1976 transferred 5 subjects to concurrent list from state list. इस चीज को समझिए, कौन कौन से थे? एजुकेशन एक, फॉरेस्ट दो, वेट्स एंड मेजर्स तीन, protection of wild animals and birds चार, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस पांच, constitution and organisation of all courts except Supreme Court and High Court, यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के अलावा उनका। अब इस चीज को समझिए क्या होता है। उस टाइम इंदिरा गांधी की गवर्नमेंट थी और नेशनल इमरजेंसी भारत के अंदर लागू थी। तो ऐसा वो टाइम था जब इंदिरा गांधी ने ट्राई किया, कोशिश की कि सारी की सारी पावर जो है वो सेंटर के पास आ जाए, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। डायरेक्टली तो तब होता जब अगर स्टेट लिस्ट से सारे सब्जेक्ट निकाल करके यूनियन लिस्ट में डाल दिए जाते, लेकिन अगर यूनियन लिस्ट में जाते तो और ज्यादा, बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन होता, स्टेट्स का पूरा फेडरल स्ट्रक्चर एक तरीके से, मतलब जिसको बोलते हैं डिस्ट्रॉय तरीके से हो जाता।
तो उन्होंने बड़ी समझदारी से इनको कंकरेंट लिस्ट में डलवाया, और जरूरी भी था, ये कुछ चीजें जरूरी भी थी जिनके ऊपर एक ऑल इंडिया के लिए पॉलिसी होना जरूरी था, रिक्वायर्ड भी था, ये अच्छे भी था, सही भी था, ठीक है। तो सेंटर और स्टेट दोनों इसके ऊपर कानून बना सकते हैं, लेकिन उस टाइम फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जब हुआ तो उस फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू इंदिरा गांधी ने ऐसे ऐसे चेंजेस कराए, ऐसे ऐसे उसमें चेंज किए कि पूरे की पूरी पावर जो थी वो सेंटर के पास ट्रांसफर हो गई, स्टेट्स के पास पावर आई नहीं, बैलेंस ऑफ पावर जो ना वो बिगड़ गया पूरा का पूरा, मैक्सिमम चीजें सेंटर के पास उसमें हो गई। तो वहां पर एकदम बिल्कुल यूनिटरी फीचर में आ गया था इंडिया, है ना। इंडिया की डेमोक्रेसी और इंडिया का जो फेडरल स्ट्रक्चर था वो वहां पर खतरे में पड़ गया था, डेंजर में पड़ गया था। ये वाला चीज थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ये लाइन को मैं इंपॉर्टेंट कर देता हूं, ठीक है। इसको आप मेरे सारे प्यारे के प्यारे दोस्त कोई भी नोट्स में बनाना है, क्योंकि कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं कि which of the following subjects are transferred from, uh, union, uh, state list to concurrent list, है ना, थ्रू फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। या यूं क्वेश्चन आ जाएगा कि which of the following subjects are not, ये लो भाई ये हो गई लाइट गई, ये मेरे साथ एक बहुत बड़ी दिक्कत है, लाइट यहां पर चली जाती है। <laughs> दो मिनट दीजिए मैं लाइट ठीक करके आता हूं इसको। चलिए तो फाइनली लाइट आ गई, आगे बढ़ते हैं। Parliament has power to make laws with respect to any matters for any part of the territory of India not included in a state, even though that matter is one which is enumerated in the state list. इसका मतलब समझिए, इसका मतलब ये है this provision has reference to the union territories or the acquired territories if any. इसका मतलब है कि हमारी पार्लियामेंट, हमारा पार्लियामेंट, हमारी संसद जो है उसके पास ये पावर है कि वो इंडिया की टेरिटरी, टेरिटरी के अंदर स्टेट, यूनियन टेरिटरी और फ्यूचर में किसी को एक्वायर करने वाला जो कोई एरिया है जिसको हम एक्वायर करते हैं, लेते हैं, वो उसके अंदर आता है, ठीक है। उन यूनियन टेरिटरी और फ्यूचर टेरिटरीज उनके लिए पार्लियामेंट कोई भी एक्ट, लॉ बना सकती है, अपनी मर्जी से बना सकती है, स्टेट की परमिशन की जरूरत नहीं है। इवन जो स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट हैं उन सब्जेक्ट पर भी पार्लियामेंट कानून बना सकती है, लॉ बना सकती है यूनियन टेरिटरीज के मामले में। फॉर एग्जाम्पल समझ लेते हैं, एक एग्जाम्पल से समझिए, हम ले लेते हैं दिल्ली को, दिल्ली को, ठीक है। अब दिल्ली क्या है, एक यूनियन टेरिटरी है। अब यहां पर इसकी लेजिस्लेटिव असेंबली भी है इनके पास, दिल्ली के पास, लेकिन क्योंकि ये यूनियन टेरिटरी है तो दिल्ली से रिलेटेड कोई भी एक्ट प्रोविजन बनाना होगा फिर वो चाहे स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पर ही क्यों ना हो, तो वो वर्क जो है वो पार्लियामेंट करेगा। ठीक है, इनके पास पावर है कि ये स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पर भी लॉ बना सकती है यूनियन टेरिटरीज के लिए, या फ्यूचर में कोई एक्वायर की जाने वाली टेरिटरी है उनके ऊपर, है ना। अल्टीमेटली इन चीजों से आपको एक समझ में आएगा कि स्टेट्स के पास जो है वो पावर बहुत कम है। अब यहां तक तो आपने देखा, इसके बाद मान लेते हैं तब क्या हो जब कोई एक नया सब्जेक्ट निकल करके आ जाए। नया सब्जेक्ट मतलब भाई जो ना तो स्टेट लिस्ट में है, ना यूनियन लिस्ट में है, ना ही कंकरेंट लिस्ट में है, एकदम अचानक से आसमान से उतरा अवतार की तरह अवतार लिया उसने, है ना। जैसे एलियन आकर के फिल्मों में दिखाते हैं ना, साउथ अमेरिका, वो उस टाइप की हॉलीवुड की फिल्में कि एलियंस ने अटैक किया, उनका अटैक हमेशा यूएसए पर ही होता है और कहीं पर नहीं होता। एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज देखी है, <laughs> जितनी भी एलियंस वाली मूवीज देखी है ना, तो ज्यादातर वो जो अटैक करते हैं ना सारे के सारे यूएसए पे अटैक करते हैं और कहीं नहीं। फिर चाइना ने उसकी देखो देखी ऐसे ही एलियन वाली टाइप की मूवीज बनानी शुरू की, तो चाइना की मूवी देखोगे तो जितना भी एलियन अटैक हो सारे चाइना या हांगकांग के ऊपर ही होते हैं <laughs> और कहीं नहीं। <laughs> अब मान लेते हैं कि ऐसा मामला आ गया, एकदम बिल्कुल एकदम सेपरेट नया मामला आ गया जो एलियन है, एलियन मतलब अननोन है, फैमिलियर नहीं है जिससे हम, तब क्या होगा, उसके ऊपर कौन एक्ट बनाएगा? तो ऐसी सिचुएशन को बोला जाता है रेजिडुअरी पावर्स, अवशिष्ट शक्तियां। और ये पावर भी दे दी गई पार्लियामेंट को। The parliament has the right to legislate on the subjects belonging to the residuary list, the subjects which are not included in the three list. यानी कि जो सब्जेक्ट इन तीनों लिस्ट में नहीं है उनके अलावा कोई मामला आया तो उस पर रूल मेकिंग का कार्य को वर्क करेगा, कौन करेगा? पार्लियामेंट। तो पावर किसके पास आ गई? पार्लियामेंट के पास। जैसे मैं हर बार आपको एक्सप्लेन करता हूं तो इसमें भी मैं एक बार आपको एक्सप्लेन कर देता हूं कि अगर हम बात कर लेते हैं यूनियन लिस्ट की, ठीक है, यूनियन लिस्ट, तो यूनियन लिस्ट के ऊपर कौन कानून बना सकता है? केवल पार्लियामेंट, ठीक है, इसके पास एक्सक्लूसिव राइट है। दूसरे की अगर हम बात करें स्टेट लिस्ट की, तो मेरे दोस्त स्टेट लिस्ट पे कौन बना सकता है? स्टेट बना सकता है, बट एक्सेप्शंस भी है, है ना, पार्लियामेंट भी बना सकता है।
ठीक, किन पे? पांच, पांच कंडीशंस में, आर्टिकल 249, 252, 253, 352, 356। इन एक्सेप्शंस पर पार्लियामेंट भी लॉ बना सकता है। अगर हम तीसरी लिस्ट की बात कर लें, कंकरेंट लिस्ट की, तो इसके ऊपर यूनियन प्लस स्टेट दोनों लॉ बना सकते हैं, लेकिन इसमें यूनियन जो है ये ज्यादा पावरफुल है, स्टेट के पास पावर नहीं है इतनी, क्योंकि अगर किसी भी सब्जेक्ट पर यूनियन और स्टेट दोनों ने लॉ बनाया तो यूनियन का लॉ जो है वो माना जाएगा, स्टेट का नहीं माना जाएगा। और अगर हम थर्ड की बात कर देते हैं रेजिडुअरी पावर्स की, रेजिडुअरी पावर्स तो वो केवल यूनियन के पास है, स्टेट के पास कुछ भी नहीं है, यूनियन के पास है। तो ऐसे में आप देखोगे हर जगह पर आपको क्यों क्या देखने को मिलता है, पार्लियामेंट, है ना। यहां पर देखिए, इधर भी पार्लियामेंट, इधर भी पार्लियामेंट, इधर भी पार्लियामेंट, इधर भी पार्लियामेंट। ठीक, ये फोर्थ पॉइंट था। तो basically state centre legislative relations में आप देखोगे तो पार्लियामेंट को, यूनियन को ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया गया है स्टेट्स के मुकाबले। उसका रीजन ये है कि इंडिया में जो डाइवर्सिटी है, इंडिया के अंदर जिस तरीके की, हर तरीके की आप देखोगे तो रीजन के बेसिस पर डाइवर्सिटी, लैंग्वेज के बेस पर डाइवर्सिटी, है ना, कल्चर के बेस पर डाइवर्सिटी, रिलीजन के बेस पर डाइवर्सिटी, आप हर टाइप की डाइवर्सिटी इंडिया में देखने को मिलती है। तो ऐसे में मैक्सिमम प्रोविजंस जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है उनके ऊपर एक यूनिटरी लॉ बनाने की रिक्वायरमेंट होती है। अगर ऐसा नहीं होगा तो इंडिया की जो डाइवर्सिटी है वो कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाएगी और यूनिटी नहीं हो पाएगी, यूनिटी इन डाइवर्सिटी नहीं आएगी, हमारी यूनिटी डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो इसलिए सेंटर को थोड़ा ज्यादा पावरफुल रखा गया है और इंडिया को डेवलपमेंट करने के लिए वो दी गई है। और सेंटर को पावरफुल रखने का एक रीजन ये भी है कि हमारा जो यूनियन है वो कॉन्ट्रैक्ट के बेस पर नहीं बना कि अलग-अलग कंट्रीज को पहले हमने एक साथ गैदर किया, फिर उन सबके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया, कॉन्ट्रैक्ट करके फिर एक बड़ी कंट्री बनाई। नहीं, अगर वैसा होता तो हमें पावर इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करनी पड़ती, लेकिन हमने क्या किया, हम तो ऑलरेडी एक बड़ी कंट्री थे, हमने तो हमारी एडमिनिस्ट्रेटिव फैसिलिटी के लिए, डेवलपमेंट के लिए, हमारी डाइवर्सिटी को बनाए रखने के लिए हमने टाइम टू टाइम स्टेट्स का फॉर्मेशन किया। ठीक है, तो इसलिए ऐसे में ये रिक्वायर्ड था, जरूरी था कि पावर जो है ज्यादा सेंटर के पास इंडिया में रहे, ये रहा। अब अगर हम बात करते हैं, ये सारी चीजें तो हम देख ली, ये सेम वही चीजें। From the above scheme, it is clear that the matters of national importance And the matters which required uniformity of legislation nation wide are included in the union list. ठीक है, यानी कि देश की एकता और राष्ट्रीय महत्व के जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सबको हमने यूनियन लिस्ट में रखा है। जो रीजनल मैटर के हैं, रीजनल और लोकल इंपॉर्टेंस के हैं, उनको हमने स्टेट लिस्ट के अंदर रखा है। ठीक, साथ ही और जो ऐसे मैटर हैं, the matters on which uniformity of legislation throughout the country is describable, desirable but not essential, यानी डिजायरेबल है, असेंशियल नहीं है, वांछनीय है पर जरूरी नहीं है, वो कंकरेंट लिस्ट में डाल दिए गए। तो ये क्या करता है, it permits diversity along with uniformity India में। तो यूनिटी इन डाइवर्सिटी के कॉन्सेप्ट को लाने में ये लेजिस्लेटिव पावर्स भी भूमिका निभाते हैं। लेकिन अब अगर हम इसका कंपैरिजन करें अदर जो फेडरल स्ट्रक्चर्स हैं, अदर फेडरल कंट्रीज हैं, जैसे यूएसए है, स्विट्जरलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, तो उनमें और इंडिया में बड़ा डिफरेंस मिलेगा, क्योंकि इंडिया तो एक यूनियन है ना, हमने यूनियन वर्ड यूज किया है, फेडरेशन वर्ड हमने यूज नहीं किया इंडिया के लिए। इंडिया के फेडरल स्ट्रक्चर के लिए फेडरेशन वर्ड यूज नहीं हुआ है, उसके लिए यूनियन वर्ड किया गया है। अमेरिका जैसे है, फॉर एग्जाम्पल अगर अमेरिका को बात करते हैं तो वो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है, वो पूरा कंप्लीट फेडरल कंट्री है। तो ऐसे में वहां पर स्टेट और सेंटर को पावर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। In US only the powers of the federal government are enumerated in the constitution and the residuary powers are left to the state. Residuary powers जो है, उससे शक्तियां जो हैं वो स्टेट को दे दी गई हैं, और जबकि इंडिया में क्या है कि इंडिया में वो यूनियन को दी गई है। ऑस्ट्रेलिया में भी सेम अगर हम बात करते हैं, अमेरिकन पैटर्न को वहां पर फॉलो किया गया लगभग वैसा ही, ठीक। तो ये सारी चीजें देखना है। भारत में भी अगर हम बात करते हैं तो भारत में ये स्ट्रक्चर जो हम बोलते हैं ना, हमने लिया तो कनाडा से, लेकिन इसको डिराइव करने का ये जो लिस्ट है, तीन लिस्ट है ना, union list, state list, concurrent list, इनके बारे में पहला एक्सपोजर इंडिया का 1935 के एक्ट से हो गया था। 1935 का एक्ट वही एक्ट है जिसका हमारे इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर सबसे ज्यादा इंपैक्ट पड़ा, बहुत बड़ा वास्ट इसके अंदर प्रोविजंस थे, ठीक है। The government of India act of 1935 provided for a three fold enumeration, that is federal, provincial and concurrent. ये उसमें तीन सूचियां बनाई गई थी, ठीक है, उन्हीं से इंस्पायर होकर के इनको हमने आगे लिया। उस टाइम में और करंट के टाइम में थोड़ा सा डिफरेंस था। 1935 का जो एक्ट था वो बेसिकली क्या करता था, वो सारी की सारी पावर गवर्नर को देता था, ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया।
उनको पावर देता था, ठीक। बाकी किसी को भी पावर, फेडरल और प्रोविंशियल लेजिस्लेचर को इसके बारे में कोई पावर्स नहीं थी। इन लिस्ट के ऊपर जो पावर दी गई थी वो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया को दी गई थी। अब क्या हो गया है, अभी करंट में हमने कनाडा वाले सिस्टम को अडोप्ट कर लिया है, ठीक है, और अब हमने स्टेट्स, यूनियन और इन दोनों के बीच में डिवाइड कर दी है, ठीक है। अब इनका कोई रोल नहीं है कि किसी एक पर्सन के पास सारी की सारी पावर है, अब हमने इसको डिवाइड कर दिया है, ठीक है। ये एक डिफरेंस बेसिकली यहां पर रखा गया है। और सेम वही है कि जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उस लिस्ट को अप रखा जाता है। तो सबसे ऊपर अगर हम बात करते हैं तो प्रीडोमिनेंस ऑफ यूनियन लिस्ट देखेंगे over the state list and concurrent list, ठीक है। तो इस तरीके से रहता है, पहले यूनियन लिस्ट, फिर स्टेट लिस्ट, फिर कंकरेंट लिस्ट, इस सीरीज में ये तीनों चलती हैं, ठीक है। चलिए, हर सिचुएशन में आप देखोगे ओवरलैपिंग के अंदर हमेशा यूनियन जो है वो पावरफुल होगा। कोई भी मामला होगा, कोई भी चीज होगी, उसमें अगर ओवरलैप हो रहा है तो यूनियन जो है वो पावरफुल होता रहता है, चाहे समवर्ती सूची हो, चाहे कंकरेंट लिस्ट हो, किसी भी चीज में हमेशा वो रहते हैं, ठीक है। इसमें भी देखिए, in case of conflict between the central law, ये लॉ है, and the state law on a subject enumerated in the concurrent list, the central law prevails over the state law. Basically centre की जो पावर है वो ज्यादा रहेंगे, सेंटर उस पर ज्यादा पावर यूज कर सकता है। लेकिन उसमें एक एक्सेप्शन भी दे रखा था, एक्सेप्शन जो था वो आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए उसको हमने स्किप कर दिया, उसको छोड़ दीजिए। आप बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में जाओगे, तो चीजों को क्लियर रखना जरूरी है। एज ए टीचर हमारा एक रोल ये भी रहता है कि आपको ऐसी चीजों से भी बचाएं जो बहुत ज्यादा आपको कंफ्यूजन में डाल देंगे और जिसके कारण आप कॉन्सेप्ट से ही भटक जाएं। चीजों को इजी रखना जरूरी है, सिंपल रखना जरूरी है। जितना सिंपल रखोगे उतना अच्छे से आप एग्जाम में जाकर के आंसर दे पाएंगे। चलिए अब हम सेकंड उसके ऊपर चलते हैं, parliamentary legislature legislation in state field. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्या है, अभी आपने जो देखा, जो सेपरेट डिवीजन ऑफ पावर्स देखा, union list, state list and concurrent list and residuary powers जो आपने देखी, वो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में है, सामान्य परिस्थितियों में है, यानी कि जो इन नॉर्मल, ठीक है। The above scheme of distribution of legislative powers between the centre and state is to be mentioned in normal times, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसी चीजें भी आती हैं जो एबनॉर्मल होती हैं, एबनॉर्मल टाइम्स भी आते हैं। हमेशा सारी चीजें लाइफ स्मूथली तो चलती नहीं ना, प्रॉब्लम्स तो आती हैं। ऐसा भी नहीं है ना कि आपकी लाइफ बड़ी इजीली चलती रहती है, बड़े आसानी से आराम से सारी चीजें आपको मिलती रहती हैं। उसके बीच बीच में हर्डल्स आते हैं ना, प्रॉब्लम आते हैं ना। ऐसा भी नहीं कि आप एग्जाम देने गए तो सारे एग्जाम्स में आप क्रैक कर देते, कई बार फेल भी हो जाते हैं, है ना। ऐसा भी नहीं कि आप पूरी टाइम पूरी जिंदगी भर विदाउट सिकनेस के जाते हैं, कभी कभी सिक भी हो जाते हैं, बीमार भी हो जाते हैं।
आप स्टडी कर रहे हैं सिविल सर्विसेज के लिए, नॉन स्टॉप रेगुलर पढ़ते हैं, ठीक है, आपका सब कुछ स्मूथ चल रहा है, लेकिन पता चला एकदम से अचानक से बीमार हो गए, हॉस्पिटलाइज होना पड़ा, तो आपकी स्टडी जो है 10 या 15 दिन की आपकी छूट गई, मिस हो गई, तो एबनॉर्मल टाइम हो गया ना। ऐसे ही हर कंट्री के लिए, कंट्री के उसमें देखते हैं उनके लिए भी सब चीजें स्मूथ नहीं चलती हैं, नॉर्मल सर्कमस्टांसेस हमेशा नहीं रहते हैं, एबनॉर्मल टाइम्स आते हैं। तो उस अबनॉर्मल टाइम्स के लिए भी पहले से प्रिपरेशन करना जरूरी है, रिक्वायर्ड है। ऐसी ही चीज इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन में भी की गई। हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट मेकर्स को मैं जब ये सारी चीजें पढ़ने के बाद सोचता हूं तो मेरे को लगता है यार मतलब हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट मेकर्स बड़े इतने हाईली क्वालिफाइड थे, मतलब इतना ज्यादा दिमाग, इतना सोचना, इतना ज्यादा इंटेलेक्चुअलिटी का लेवल, मतलब आज के टाइम में मेरे को नहीं लगता कि वैसा पॉसिबल भी हो पाएगा। मैं तो उनको देखता हूं, मेरे को लगता है क्या गजब के इंसान थे भाई, सैल्यूट करने का ऐसा मन आता है उनको कि उन्होंने उस टाइम में ये सारी चीजें सोची और इतना बेटर चीजें बना दी, बना करके रखी। तो उन्होंने सोची अबनॉर्मल टाइम्स के लिए भी कुछ किया, but in abnormal times the scheme of distribution of either modified और सस्पेंडेड, ठीक है। और वो क्या करता है, उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में 5 प्रोविजन है, 5 एक्सेप्शन है। In other words the constitution empowers the parliament to make laws on any matter enumerated in the state list under the following 5 extraordinary circumstances. 5 extraordinary circumstances है। सबसे पहले सर्कमस्टांसेस पर चलते हैं, उसको समझ लेते हैं कि when Rajya Sabha passes a bill, passes a resolution, ये रेजोल्यूशन है, ठीक है। अब क्या होता है समझिए, स्टेट लिस्ट पर लॉ बनाने का वर्क किसका है? स्टेट का है नॉर्मली। लेकिन मान लेते हैं कि कोई एक ऐसा सब्जेक्ट है स्टेट लिस्ट का जिसके ऊपर नेशनल इंटरेस्ट में लॉ बनाना बहुत जरूरी होगा, जिस पर अगर पार्लियामेंट लॉ बनाएगी तो नेशनल इंटरेस्ट फुलफिल होगा, इंडिया की इंटीग्रिटी, सिक्योरिटी, राष्ट्रहित वो जो है सिक्योर हो गई। तो ऐसी सिचुएशन में पार्लियामेंट के पास पावर आती है। कैसे आती है इस चीज को समझिए। सबसे पहले if the Rajya Sabha declares that it is necessary in the national interest that parliament should make laws with respect to goods and service tax or a matter in the state list or a matter in the state list, then the parliament becomes competent to make laws on the matter. ठीक है, इसका मतलब इसको समझिए कि अगर राज्यसभा एक रेजोल्यूशन टू थर्ड मेजोरिटी के साथ, ठीक है, टू थर्ड मेजोरिटी के साथ पास करती है, दो तिहाई बहुमत से पास करती है, और उसको पास करके उस रेजोल्यूशन में ये डिक्लेयर कर दे कि यार स्टेट लिस्ट में कोई सब्जेक्ट है, कोई एक विषय है ऐसा है जिस जो बहुत इंपॉर्टेंट है नेशनल इंटरेस्ट के लिए, और उसके ऊपर पार्लियामेंट को कानून बनाना नेसेसरी है, ठीक है, मतलब नेसेसरी है, बनाना ही पड़ेगा, बहुत ज्यादा जरूरी है, तो ऐसे में वो काम वहां पर किया जा सकता है, ठीक है। अब इसके लिए दो चीजें ध्यान रखनी, कई बार आपसे सवाल पूछ लिया जाएगा, क्वेश्चन ये पूछ लिया जाएगा कि और इसके लिए आर्टिकल कौन सा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में मेरे सारे दोस्त बताएंगे। मेरे प्यारे दोस्त जो भी यहां पर लाइव बने हुए हैं, सब के सब लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए, चलिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में दीजिए, मैं आपको बता देता हूं। आर्टिकल 249, 249, इसमें ये प्रोविजन दिया गया है। अब यहां से सवाल ये आ जाएगा कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, और पहला स्टेटमेंट आपको दे दिया जाएगा, according to article 252 Rajya Sabha can declare that it is necessary in the national interest that parliament should make law with respect to state list. Second statement दे दिया जाएगा और उसमें कह दिया जाएगा this kind of resolution should be passed by simple majority. फिर एक और थर्ड स्टेटमेंट दे दी जाएगी कि Rajya Sabha has power to empower parliament to make laws, make laws on state list in national interest. If Rajya Sabha passes a bill with special majority, passes a resolution, bill नहीं, passes a resolution with special majority. और अब आपको नीचे ऑप्शन दिए जाएंगे चूज द करेक्ट स्टेटमेंट, और फिर आपको ऑप्शंस दे दिए जाएंगे A only one correct, B only two correct, C only third, third correct, D one two and three correct. फिर आप उसमें क्या करेक्ट लगाओगे। तो इस तरीके से ऑब्जेक्टिव टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं, इसी तरीके से बनेंगे। तो अब आपको यहां पर दो चीजें याद रखनी इंपॉर्टेंट, एक तो नेशनल इंटरेस्ट में होना चाहिए, सेकंड टू थर्ड मेजोरिटी से पास होना चाहिए रेजोल्यूशन, ठीक है, राज्यसभा के अंदर, ठीक है, राज्यसभा के अंदर नेशनल इंटरेस्ट में टू थर्ड मेजोरिटी से रेजोल्यूशन पास होगा तब जाकर के पार्लियामेंट के पास ये पावर आ जाती है। ठीक है, अब इस तरीके का प्रस्ताव रेजोल्यूशन जो है वो एक साल के लिए फोर्स में रहता है, remains in force for 1 year. अब ऐसा नहीं है कि एक बार हो गया तो फिर और उसको आगे बढ़ा ही नहीं सकते, इसको आगे भी बढ़ा सकते हैं, इसको आगे भी ले जा सकता है। It can be renewed any number of times but not exceeding 1 year at a time. यानी कि एक एक साल के लिए इस तरीके का प्रोविजन जो है वो बनेगा, बन सकता है। ठीक है, लेकिन उसको रिन्यू कर सकते हैं, बार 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 रिन्यू कर सकते हैं वन वन ईयर के लिए। अनलिमिटेड टाइम के लिए सिंगल बार, एक ही बार में अनलिमिटेड टाइम के लिए नहीं बनता, एक बार में एक साल के लिए, फिर एक एक साल करके उसको रिन्यू किया जा सकता है। ये चीज ध्यान रखना है। ठीक है, अब मामला ये आता है कि ऐसे में क्या पार्लियामेंट ने अगर मान लेते हैं नेशनल इंटरेस्ट में स्टेट लिस्ट के किसी सब्जेक्ट पर लॉ बना दिया, तो क्या स्टेट, स्टेट लेजिस्लेचर वो उसी सेम सब्जेक्ट के ऊपर रूल लॉ मेकिंग नहीं कर पाएगा? क्या उसकी पावर बिल्कुल कंप्लीटली डिस्ट्रॉय हो जाएगी? ये तो एक तरीके से ऐसा काम हो गया कि विदाउट एनी अमेंडमेंट लेजिस्लेचर स्टेट की पावर को रिस्ट्रिक्ट कर दिया और सेंटर की यूनियन की पावर को मजबूत कर दिया, है ना। तो उसके लिए भी एक प्रोविजन है, इस चीज को समझिएगा बड़े ध्यान से। The law cease to have effect on the expiration of 6 months after the resolution has ceased to be in force. ठीक है, ये भी चीज है। अब एक और चीज समझना, इसकी शायद लाइन वो स्किप हो गई है और लाइन यहां पर है ही नहीं। ठीक है, इसमें प्रोविजन ये है कि अगर सेम सब्जेक्ट पर पार्लियामेंट ने भी नेशनल इंटरेस्ट में लॉ बना दिया और उसी सब्जेक्ट पर किसी स्टेट ने अपने स्टेट में भी लॉ बना रखा है, अब अगर दोनों सेम है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर दोनों के बीच में असहमति है, कॉन्ट्राडिक्शन है, तो ऐसे में पार्लियामेंट का लॉ है वो एप्लीकेबल होगा, स्टेट का लॉ है वो एप्लीकेबल नहीं होगा, वो मान्य नहीं रहेगा, वो माना नहीं जाएगा। पार्लियामेंट के पास जो है अल्टीमेट पावर यहां पर हो जाती है। ठीक है, चलिए अगले पर चलते हैं, नेशनल इमरजेंसी पर आ जाते हैं। अब हम बात करते हैं आर्टिकल 352 की। एक ये एक और ऐसा मामला है जहां पर चीजें हो सकती हैं। इनसे रिलेटेड एक बार ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि under which circumstances Indian Federal structure become unitary without any amendment of the constitution. बिना संविधान का संशोधन करे भारत की संघीय व्यवस्था एकात्मक व्यवस्था में कौन सी परिस्थितियों में बदल जाती है। और फिर नीचे आपको ऑप्शंस दे देंगे अलग-अलग, और उनमें यही ऑप्शंस रहेंगे, आर्टिकल 249, 252, 253, 352, 356, ठीक है। इन्हीं में से एक दो करेक्ट रहेंगे, बाकी आपको कंफ्यूज करने के लिए दूसरी चीजें डाल दी जाएंगी। तो आपको इनके ऊपर ध्यान रखना है, इनको याद रखना है। ये ऐसी चीजें हैं जिसमें विदाउट अमेंडमेंट के हमारा सिस्टम जो है वो यूनिटरी हो जाता है फेडरल से बदल करके। चलिए मेरे दोस्त आगे चलते हैं। The parliament equates the power to legislate with respect to goods and service tax or matter in the state list while a proclamation of national emergency is in operation. अगर राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा हो रखी है तो ऐसी सिचुएशन में पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो स्टेट लिस्ट के किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर लॉ मेकिंग का काम कर सकती है, ठीक है। National emergency the laws become, जो लॉज जो है ना छह महीने तक एप्लीकेबल रहेंगे नेशनल इमरजेंसी के एंड के बाद, ठीक है। अगर नेशनल इमरजेंसी की अगर हम बात करते हैं तो नेशनल इमरजेंसी जब तक रहेगी तब तक तो वो सब्जेक्ट बने रहेंगे, लेकिन नेशनल इमरजेंसी के मान लेते हैं कि खत्म हो गई, ओवर हो गई, तो उसके ओवर होने के छह महीने बाद तक ये चीजें की जा सकती हैं, ठीक है। इस चीज को समझिए। मान लेते हैं फॉर एग्जांपल मैं आपसे समझा देता हूं कि नेशनल इमरजेंसी जो है वो डिक्लेयर की गई इंडिया में, वो एक एग्जांपल से ले लेते हैं अभी से कि भैया वन जनवरी फर्स्ट जैन 2022 को, और तब से लेकर के वो नेशनल इमरजेंसी जो है वो चलती है फर्स्ट जुलाई 2022 तक। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि यहां तक चली, ये नेशनल इमरजेंसी का टाइम पीरियड हो गया, ठीक है। इस टाइम पीरियड में स्टेट लिस्ट के सारे के सारे सब्जेक्ट्स पर लॉ बनाने की पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास रहेगी। अब ऐसे में मान लेते हैं कि यहां पर नेशनल इमरजेंसी एंड हो गई और पार्लियामेंट ने स्टेट लिस्ट के किसी सब्जेक्ट पर लॉ बना रखा है, तो क्या वो लाइफ टाइम तक वैलिडेट रहेगा? तो यहां पर यह प्रोविजन है कि जैसे ये एंड हो जाता है ना, तो इसके सिक्स मंथ के बाद मैक्सिमम, ठीक है, सिक्स मंथ तक ये व्यवस्था रहेगी, उसके बाद वो रुक जाएगा, सीज हो जाएगा, ठीक है। और यहां पर भी स्टेट उस सिचुएशन में, उस टाइम पर स्टेट लेजिस्लेचर जो है वो भी लॉ बना सकता है स्टेट लिस्ट पर, ठीक है। Here also the power of state legislature to make laws on the same matter is not restricted, restrict नहीं की गई, लेकिन सेम चीज है, सेम प्रोविजन है, जैसे कि राज्यसभा वाले मामले में देखा था कि अगर सेंटर के लॉ में और स्टेट के लॉ में कोई कॉन्ट्राडिक्शन है, ठीक है, तो सेंटर का लॉ जो है वो एप्लीकेबल होगा। But in case of repugnancy between a state law and a parliamentary law, the latter is to be prevail, ठीक है, पार्लियामेंट का लॉ है वो इफेक्टिव रहेगा, उसको माना जाएगा नेशनल इमरजेंसी में। अगली चीज है when a state makes a request, अगर राज्य अनुरोध करें, when the legislatures of two or more states pass resolutions requesting the parliament to enact laws on a matter in the state list, then the parliament can make laws for regulating that matter. यानी कि दो या दो से अधिक स्टेट, मिनिमम टू स्टेट्स होने चाहिए। तो इसका मतलब ये कि अगर कोई सिंगल स्टेट, कोई एक पर्टिकुलर स्टेट अगर वो चाहता है कि यार कि पार्लियामेंट लॉ बना करके दे दे हमें, तो हम नहीं बना रहे लॉ, हमसे ना हो पाएगा, पार्लियामेंट बना करके देगा, तो ऐसे में वो नहीं कर सकता है। लेकिन अगर उसका साथी एक और आ जाए, है ना, एक हमसे ना हो पाएगा, दूसरा भी हमसे भी ना हो पाएगा, तो दोनों मिलकर के अगर रिक्वेस्ट करें, अपना रेजोल्यूशन पास करके पार्लियामेंट से रिक्वेस्ट करें, तो पार्लियामेंट लॉ बना सकता है। और दो से ज्यादा भी हो सकते, लेकिन मिनिमम दो तो होने चाहिए, ठीक है। तो ऐसे में पार्लियामेंट के पास पावर आ जाती है इस चीज पर लॉ मेकिंग की, कानून बनाने की शक्ति। और इसके लिए आर्टिकल 252 वर्क करता है, 252 वर्क करता है। अब इसका मतलब यह भी नहीं है, ऐसे मत समझना कि आपको लगता है कि भाई दो स्टेट गए, उन्होंने अपना रेजोल्यूशन पास करके पार्लियामेंट से रिक्वेस्ट किया कि भाई स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पर आप लॉ बना दो इस पर। अब पार्लियामेंट तो खुशी खुशी बनाएगा, उसको तो पावर मिल रही है, लेकिन वो लॉ है ना, वो पूरे इंडिया के लिए नहीं बनेगा, ठीक है। ऐसा नहीं है कि पूरे इंडिया के लिए वो सब्जेक्ट पर लॉ बना देगी, केवल उस एरिया पर केवल एप्लीकेबल होगा जो उन स्टेट्स के अंडर में आएगा। यानी कि जिन स्टेट्स ने रिक्वेस्ट की, जिन स्टेट्स ने इस चीज के लिए आग्रह किया, केवल उन्हीं स्टेट्स पर वो लॉ एप्लीकेबल होगा पार्लियामेंट का, लेकिन वो यूनिफॉर्म होगा, ठीक है। A law so enacted applies only to those state which have passed the resolution. Jin states ने इस रेजोल्यूशन को पास किया था वहां पर आर्टिकल 252 यहां पर रहेगा, ठीक है। अब इस चीज को ध्यान में रखना है हाउएवर, अगर आप इसकी बात करें, however any other state may adopt it afterwards by passing a resolution to that effect in its legislature. इसका मतलब यह है कि अगर कोई दूसरा स्टेट है, उसको लगता है कि यार इन दोनों स्टेट्स के लिए पार्लियामेंट ने बड़ा अच्छा एक्ट बनाया यार, ये तो बढ़िया, बहुत बढ़िया है, ये तो हमारे यहाँ पर भी होना चाहिए, हम चाहते हैं कि ये हमारे यहाँ पर भी एप्लीकेबल हो, तो वो भी ऐसा कर सकते हैं। वो क्या कर सकते हैं, वो भी रेजोल्यूशन पास कर सकते हैं और रेजोल्यूशन पास करके उसी एक्ट को अपने स्टेट में भी लागू करवा सकते हैं। ये भी पावर है, ठीक है। Such a law can be amended or repealed only by the parliament and not by the legislature of the concerned state. अब ऐसे लॉ को केवल पार्लियामेंट ही संशोधन कर सकती है, पुनर्विचार कर सकती है या हटा सकती है, खत्म कर सकती है, राज्य नहीं कर सकता, स्टेट नहीं कर पाएगा, इसमें स्टेट की पावर खत्म होगी, ठीक है। The effect of passing a resolution under the above provision is that the parliament becomes entitled to legislate with respect to a matter for which it has no power to make a law. यानी कि ऐसे रेजोल्यूशन से पार्लियामेंट के पास ऐसी पावर आ जाती है जो जिस पर लॉ बनाने की शक्ति उसके पास नहीं थी, ठीक है। यानी कि स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट्स जिन पर वो लॉ नहीं बना सकती थी, उन सब्जेक्ट्स पर भी लॉ वो बना सकती है, ठीक है। तो ऐसे में जो स्टेट लेजिस्लेचर की जो पावर है वो सीज हो जाती है लॉ बनाने की उस मैटर पर, सभी मैटर्स पे नहीं, केवल उस मैटर पर जिसके लिए उन्होंने रेजोल्यूशन पास करके दिया है। स्टेट गवर्नमेंट ऐसे रेजोल्यूशन पास नहीं करेगी कि एक काम करो भाई कि हमारे स्टेट की में स्टेट लिस्ट से रिलेटेड जितने भी सब्जेक्ट हैं उस पर केवल पार्लियामेंट ही एक्ट बनाए, ऐसा नहीं करेंगे। वो केवल कुछ कंसर्न्ड, कुछ इंपॉर्टेंट, कुछ रिक्वायर्ड अर्जेंट सब्जेक्ट होंगे, जरूरी होगा, ऐसे सब्जेक्ट के लिए ही रेजोल्यूशन पास करेंगे। तो पार्लियामेंट के जो पास वो पावर आएगी वो केवल उन्हीं सब्जेक्ट्स को लेकर के आएगी, कंप्लीट स्टेट लिस्ट पर नहीं आएगी, उन सब्जेक्ट से रिलेटेड रहेगी। बाकी पर स्टेट लेजिस्लेचर जो वो अपना काम कर सकता है। अगर वो कंप्लीट ही दे देगा तो फिर तो वो इमरजेंसी जैसी सिचुएशन आ गई, नेशनल इमरजेंसी और प्रेसिडेंट रूल जैसी सिचुएशन आ गई, फिर गवर्नमेंट बनाई क्यों, है ना। फिर तो मामला ये ना, आप में से कई क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सर क्या होगा अगर वो पूरी की पूरी स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट पर कानून बनाने के लिए, लॉ बनाने के लिए रेजोल्यूशन पास कर दे, फिर मुद्दा तो ये तो फिर भाई वो क्या करने आई सरकार में, क्या करने आई वो गवर्नमेंट, वो गवर्नमेंट बनी क्यों, क्यों उन्होंने इतनी मेहनत की, लोगों से वोट मांगे, इतने पापड़ बेले, साम दाम दंड भेद लेकर के, और उन्होंने गवर्नमेंट बनाई। उनका तो पूरा का पूरा जो ऑब्जेक्टिव था वो सभी खत्म हो गया, है ना, उनका उद्देश्य सब खत्म हो गया, <laughs> तो पावर तो सेंटर के पास चली गई। तो ऐसा चीजें नहीं होती है, ठीक है, केवल वो होता है। अगले एक्सेप्शन पर चलते हैं, ठीक है।
इस, ये कुछ ऐसे एक्ट्स हैं, कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जो स्टेट की रिक्वेस्ट पर पार्लियामेंट ने बनाए थे, ठीक है, पार्लियामेंट ने इनको बनाया। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं, आपको यहाँ पर ये चेयर नहीं दिख रही क्या? अच्छा, तो आपके पास कैमरा में इस लेवल तक का आता है बस, इस लेवल का नहीं आ रहा, चेयर तो इससे ऊंची है भाई। अच्छा ऐसा भी है, ठीक, मतलब वो कैमरे के उस पर फर्क पड़ता होगा शायद कि अगर मैं इसी को ही इधर से ले आते हैं। <laughs> टेक्निकलिटीज में चले गए हम लोग, कैमरे की फिजिक्स देखने लगे कि अच्छा ये कैसे फिजिक्स काम करती है। चलिए, ये कुछ ऐसे लॉज हैं जो पार्लियामेंट ने पास किए थे आ, दो स्टेट्स या दो से अधिक स्टेट्स के उसके ऊपर, रिक्वेस्ट के ऊपर। अगला क्या है, to implement the international agreements, एक और इशू है, ठीक। The parliament can make laws on any matter the state list for implementing the international treaties, agreement और conventions. This provision enables the central government to fulfil its international obligations and commitments. ठीक है, अब अगर मान लेते हैं पार्लियामेंट ने, हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसने किसी स्टेट के किसी अदर कंट्री के साथ कोई ट्रीटी की, कोई समझौता किया है ना, जो कि नेशनल इंटरेस्ट में जरूरी है, हम ट्रीटी समझौते करते रहते हैं, या मान लेते हैं कि हमने कोई इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उनके आ, साथ मिलकर के हमने किसी चीज को लेकर के, एग्रीकल्चर को लेकर के या लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के, पब्लिक ऑर्डर को लेकर के कोई हमने उनके साथ हम ट्रीटी की, कोई समझौता किया, तो अगर इंटरनेशनल ऑब्लिगेशन है, इंटरनेशनल ट्रीटी को अगर इंडिया को फुलफिल करना है, तो उसके लिए स्टेट लिस्ट के कोई भी सब्जेक्ट के ऊपर पार्लियामेंट जो है कानून बना सकती है, लॉ बना सकती है, पार्लियामेंट का पावर आ जाती है ऑटोमेटिकली, और उसके लिए उसको किसी भी स्टेट से परमिशन लेने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, किसी भी स्टेट से पूछने की जरूरत नहीं है, अपनी मर्जी से वहां पर पार्लियामेंट जो है वर्क करने लग जाएगा, काम करने लग जाएगा। ठीक है मेरे दोस्त, ऐसे भी कई सारे हैं, जैसे अगर आप एग्जाम्पल पर देखोगे तो आप यहां पर देखिए कि आपने यूनाइटेड नेशंस के देखे, privilege and immunities act 1947, Geneva act 1960, etcetera etcetera etcetera, anti hijacking act, ये सारे ऐसे एक्ट्स हैं जिन पर इंडिया ने अपना कंसेंट दिया, ठीक है, और इनको इंडिया में अप्लाई करने के लिए, लागू करने के लिए फिर इंडिया ने स्टेट लिस्ट के ऊपर कानून बनाया, और ऐसा कानून हमेशा पार्लियामेंट का माना जाएगा। अब अगला है ड्यूरिंग प्रेसिडेंट्स रूल, तो यहां पर आर्टिकल 356 जो है ये एप्लीकेबल हो जाता है। When the president's rule is imposed in a state, the parliament becomes empowered to make laws with respect to any matters in the state list in relation to that state. है ना।
A law made so by the parliament continues to be operative even after the president's rule. इनके ऊपर हम बहुत डिटेल में डिस्कस भी करेंगे जब हम इमरजेंसी प्रोविजंस को देखेंगे ना, तो इमरजेंसी प्रोविजंस पर जाने के बाद देखेंगे। अभी मुद्दा यह है कि जब किसी भी स्टेट में प्रेसिडेंट रूल लगाया जाता है, गवर्नर रिकमेंड करता है, प्रेसिडेंट रूल लागू हो जाता है, तो ऐसे में उस स्टेट की सारी की सारी लेजिस्लेटिव पावर्स जो हैं वो सेंटर के पास चली जाती है, यानी पार्लियामेंट के पास चली जाती है। तो उस पर्टिकुलर स्टेट के लिए पार्लियामेंट स्टेट लिस्ट से रिलेटेड किसी भी सब्जेक्ट पर लॉ बना सकता है। और मान लेते हैं कि वो पार्लियामेंट वहां पर प्रेसिडेंट रूल खत्म हो गया, ठीक है, तो प्रेसिडेंट रूल ओवर होने के बाद भी ऐसे लॉ जो हैं पार्लियामेंट ने जो लॉ बनाए थे वो चलते रहते हैं, ठीक है। This means that the period of which such a law remains in force is not coterminous coterminous with duration of the president's rule. ये कई सारे वर्ड्स मेरे लिए भी इतने नए नए हैं ना कि मेरे को भी बड़ी वाट लग जाती है बोलने में। अंग्रेजी की पूरी की पूरी वाट है भाई अपनी, है ना। ये बहुत सारे वर्ड्स मेरे को भी वो आते हैं बोलने में, मेरा मतलब प्रोनाउंसिएशन जो है ना वो बड़ा वैसा हो जाता है। अब ऐसे कानूनों को क्या किया जा सकता है, वो बने रहेंगे तो ऐसा तो नहीं कि परमानेंट बने रहने देगा स्टेट, क्या किया जा सकता है, but such a law can be repealed और एल्टर्ड और रीएनेक्टेड बाय द स्टेट लेजिस्लेचर, ठीक है। राज्य विधानमंडल जो है वो उसको निरसित, परिवर्तित या पुनः लागू कर सकता है। स्टेट जब तक राज्य विधानमंडल स्टेट लेजिस्लेचर उसको रिपील नहीं करेगा तब तक वो लॉज जो है वो कंटिन्यू चलते रहेंगे, लेकिन स्टेट लेजिस्लेचर के पास ये पावर दी गई है। इसको भी हम उसमें डिस्कस करेंगे जब हम इमरजेंसी प्रोविजंस देखेंगे डिटेल में, लेकिन अभी के मान लिए ये समझ लीजिए कि ये ऐसा मामला है जिस मामले में पार्लियामेंट के पास पावर आ जाती है, ठीक है। तो ये तो हमने देख लिया इसका कि पांच एक्सेप्शंस, पांच चीजें कौन कौन सी थी जिन पांच एक्सेप्शंस पर स्टेट कानून बना सकता है। लेकिन इसके अलावा भी कई सारी चीजें हैं जिसको आपको समझने की जरूरत है, क्या है वो देखते हैं। देखिए अभी तक तो हमने ये चीजें देखी, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस देखे जिसमें पार्लियामेंट के पास यानी सेंटर के पास पावर आ जाती है स्टेट्स के ऊपर, ठीक है। लेकिन इनके अलावा कुछ ऐसी भी चीजें हैं, कुछ ऐसे भी प्रोविजंस हैं जिससे डायरेक्ट पार्लियामेंट जो है ओवर पावर कर देता है स्टेट्स को। कैसे, इसको समझिए, इसको हम बोलते हैं centre's control over state legislation. इसको समझिए, besides the parliament's power to legislate directly on the state subject, उसमें तो डायरेक्टली लेजिस्लेट कर सकती हैं, जो पांच एक्सेप्शंस थे आर्टिकल 249, 252, 253, 352, 356, उस पर तो डायरेक्टली पार्लियामेंट जो स्टेट लिस्ट पर एक्ट कानून बना सकती है। इसके अलावा इसके अदर देन भी पावर्स जो है वो दी गई है <laughs> पार्लियामेंट सेंटर के पक्ष में, सेंटर के फेवर में। क्या है समझिए। Under the exceptional situations the constitution empowers the centre to exercise control over the state legislative matters in the following way. सबसे पहला तो क्या है कि the governor can reserve certain types of bills passed by the state legislature for the consideration of the president, है ना। नॉर्मली क्या होता है, पार्लियामेंट कोई बिल पास करता है तो कंसिडरेशन के पास किसके पास जाता है, प्रेसिडेंट के पास। प्रेसिडेंट उसके पास साइन कर देता है तो वो एक्ट बन जाता है, वो रिकंसिडरेशन के लिए भी भेज सकता है, वीटो भी कर सकता है, ठीक है। तो वो तो हो गया पार्लियामेंट का। सेम स्ट्रक्चर स्टेट में होता है, प्रेसिडेंट का रोल यहां पर स्टेट में इक्विवेलेंट रोल जो है वो गवर्नर फॉलो करता है। तो अल्टीमेटली होना तो ये चाहिए था ना कि स्टेट लेजिस्लेचर अगर कोई बिल पास करती है तो गवर्नर के पास जाए, गवर्नर साइन करे तो एक्ट बन जाए, नहीं करे तो नहीं बने। लेकिन यहां पर भी सेंटर को बीच में डाला हुआ है। यहां पर भी कुछ इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स को अगर गवर्नर को लगता है तो कि भाई ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर है या कोई बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है, इसके ऊपर हम प्रेसिडेंट से परमिशन लेने की जरूरत है, प्रेसिडेंट से वो हमारा कंसेंट लेना जरूरी है, तो गवर्नर उस स्टेट लेजिस्लेटिव के बिल को गवर्न प्रेसिडेंट के उसके लिए साइन के लिए, ठीक है, उनके कंसिडरेशन के लिए अपने पास होल्ड कर लेता है। अब देखो, अब बिल बनाया स्टेट गवर्नमेंट ने, स्टेट लिस्ट के ऊपर बनाया, अब उस बिल को भी होल्ड कर लिया गया, किसके थ्रू, गवर्नर के थ्रू, किसके लिए, प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए। यानी कि यहां पर भी सेंटर जो इंटरफेयर कर रही है। अब यहां पर प्रेसिडेंट और गवर्नर दो का केवल करने वाले लोग हैं, ऑफिशियल लोग हैं ये, जिनके नाम से वर्क किया जाता है। असली करवाने वाला कौन है, वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट है। सेंट्रल गवर्नमेंट ही तो एक सारा काम कराती है ना, गवर्नर भी उसी का एजेंट, प्रेसिडेंट आर्टिकल 74 से ये बाउंड है उनसे सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए, ठीक है। तो अल्टीमेटली सेंट्रल गवर्नमेंट इस तरीके से कर लेते हैं। और कई बार क्या होता है कि किसी स्टेट ने बहुत अच्छा बिल बनाया, लेकिन सेंटर में कोई उसकी अपोजिशन वाली पार्टी है और उसको सेंटर वाली पार्टी को लगता है कि यार ये अच्छा बिल है, अगर ये पास हो गया ना इस स्टेट के अंदर तो यार इनकी पॉपुलैरिटी और ज्यादा गेन हो जाएगी और नेक्स्ट इलेक्शन में भी ये जीत जाएंगे, और में भी हो सकता है कि नेशनल लेवल पर भी इनकी पॉपुलैरिटी और अच्छी हो जाए और वहां पर भी इनको अच्छे वोट मिल जाए, पार्लियामेंट में भी आ जाए। तो पावर के लिए स्ट्रगल चलता रहता है। तो बेसिकली पावर स्ट्रगल इन चीजों को देख करके भी कई बार अच्छे बिलों को भी रोक लिया जाता है, है ना, उनके इशारे पर। अब प्रेसिडेंट के पास जाएगा, प्रेसिडेंट उसको वापस भेजेगा सही करवाने के लिए, ठीक है, रिटर्न करेगा, रिटर्न करने के बाद वो दोबारा से प्रेसिडेंट के पास जा सकता है, कोई टाइम ड्यूरेशन नहीं है। अल्टीमेटली लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड, मतलब खत्म ही हो जाएगा, परेशान हो जाएंगे, करें तो करें क्या स्टेट। स्टेट इस मामले में थोड़े से पावरलेस हो जाते हैं।
और ऐसा नहीं है कि इसका मिसयूज ही होता है, इसका सही काम के लिए भी यूज होता है। कई बार स्टेट ने कोई एक्ट बनाया, कोई बहुत गलत तरीके से बना दिया है ना, और उससे हो सकता है कि कुछ स्टेट के अंदर डाइवर्सिटी में कुछ डिफरेंस आ जाए, प्रॉब्लम हो जाए, दिक्कत हो जाए, ठीक है, या राइट्स होने की संभावना, बहुत सारी चीजें हो सकती है, किसी के हक चला जाए। तो ऐसे में उस गलत चीज को कर रोकने के लिए भी ये प्रोविजन किया गया था, तो उसके लिए भी यूज किया जाता है। लेकिन क्योंकि पावर स्ट्रगल चलता है इंडिया में, तो पावर के लिए जब खींचतान चलती है तो बेसिकली इसका यूज थोड़ा सा नेगेटिव सेंस में ही किया जाता है। President enjoys absolute veto over then, absolute veto यानी कंप्लीटली खत्म, खल्लास, डिस्ट्रॉय, उस बिल का कुछ नहीं हो सकता, प्रेसिडेंट उसके पास अपने पास परमानेंट रख सकता है, ठीक है, इस चीज में ध्यान रखना। सेकंड मामला क्या है? सेकंड मामला यह है कि कुछ बिल्स को प्रेसिडेंट के परमिशन से ही इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। और यहां पर मैं पार्लियामेंट की बात नहीं कर रहा, मैं स्टेट की बात कर रहा हूं। जैसे पार्लियामेंट में मनी बिल आप लेकर के आते हैं ना, प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशंस पर आता है, वो तो पार्लियामेंट में आता है, वो तो समझ में आती है, लेकिन स्टेट में भी कुछ प्रोविजन है, ठीक है। Bills on certain matters, certain matters enumerated in the state list can be introduced in state legislature only with the previous sanction of the presidents. For example, the bill imposing restrictions on the freedom of trade and commerce. कुछ मामले, कुछ इश्यूज ऐसे हैं जैसे कि अगर व्यापार और वाणिज्य के ऊपर स्वतंत्रता, उसकी फ्रीडम पर रिस्ट्रिक्शन लगाने वाले कोई भी विधेयक, उनके लिए आपको पहले राष्ट्रपति से परमिशन लेना पड़ेगा, प्रेसिडेंट की पूर्व अनुमति लेनी पड़ेगी। प्रेसिडेंट कंसेंट देने का मतलब प्रेसिडेंट अपने मन से नहीं देता कंसेंट, वो तो वही करेगा जो सेंट्रल गवर्नमेंट कहेगी, तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ही एक तरीके से कंसेंट यहां पर चलता है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। अब यही नहीं, the centre can direct the states to reserve money bills and other financial bills passed by the state legislature for the president's consideration during a financial emergency. Article 360 के अंदर जब आर्टिकल 360 जब एप्लीकेबल होता है, फाइनेंशियल इमरजेंसी लागू है, तो उस टाइम वहां के मनी बिल को भी, वहां के फाइनेंशियल बिल्स को भी, वहां के धन विधेयक, उनके वित्त विधेयक, उनको भी राष्ट्रपति की अनुमति, प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए सिक्योर रखा जा सकता है, है ना। तो अल्टीमेटली कहने का मतलब ऐसी सिचुएशंस है जिसमें सेंटर ज्यादा पावरफुल दिखता है। From the above it is clear that the constitution has assigned a position of superiority to the centre in the legislative sphere, ठीक है, ये चीज आपको देख लेना है। अब जब सुपीरियोरिटी की बात आती है तो बहुत सारे स्टेट डिमांड करते हैं कि यार ऐसा नहीं होना चाहिए, तो Centre state relations में बैलेंस ऑफ पावर होना चाहिए, स्टेट्स को भी ज्यादा पावर दिए जाने चाहिए, स्टेट्स डिमांड करते हैं। तो उन डिमांड्स को पूरा करने के लिए और इनके बीच के डिस्प्यूट्स को दूर करने के लिए टाइम टू टाइम कई सारे कमीशंस बनाए गए। और इनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बड़ा कमीशन जो था वो था सरकारिया कमीशन, सरकारिया आयोग। इन्होंने अपनी बात में क्या कहा, इनकी चीज को भी समझना है कि in this context the Sarkaria commission on centre state relation 83 to 88 observed the rule of federal supremacy is a technique to avoid absurdity, resolve conflicts and ensure harmony between the union and state. ठीक है, तो यूनियन एंड स्टेट्स के बीच में हार्मनी बनाए रखने के लिए ये चीजें जरूरी हैं। ठीक है, और ये सरकारिया आयोग ने भी, सरकारिया कमीशन ने भी इस चीज को क्लियरली बोला। ठीक है, इसको यहां से काट दीजिए। और ये जरूरी भी था, तो इन्होंने भी इस चीज को प्रूव कर दिया कि यार कि स्टेट के पास जो ओवर पावर करने की, सेंटर के पास जो पावर, स्टेट की पावर्स को ओवर पावर करने की जो शक्ति है, यानी कि स्टेट के लेजिस्लेचर पर अपना लेजिस्लेशन करने की शक्ति है, वो करेक्ट है, जरूरी है। ठीक है, If this principle of union supremacy is excluded, it is not difficult to imagine its deleterious result. इससे फिर नकारात्मक प्रभाव होंगे, बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ेंगे, क्योंकि हमारी जो जिस तरीके की सिस्टम है, पॉलिटिकल सिस्टम है, ऐसे में हमें सेंटर के पास पावर ज्यादा देने की जरूरत है। ये सारी की सारी चीजें इन्होंने कहा। ठीक, तो एकीकृत विधायी एक रूपता, unified legislative policy and uniformity, ये रिक्वायर्ड है। अनेकता में एकता, because of this our identity of unity in diversity can not remain intact. ठीक है, नहीं तो हो नहीं पाएगा, ये एक दिक्कत थी। ठीक, तो ये थे हमारे बेसिकली इसमें सेंटर स्टेट के Legislative Relations. ठीक है, विधायी संबंध। अब एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस भी हैं और फाइनेंशियल रिलेशंस भी हैं, और उसके बाद अलग ट्रेंड्स भी हैं यूनियन स्टेट रिलेशंस के, तो उन ट्रेंड्स को भी देखेंगे, उन सबको भी देखेंगे। उससे पहले मैं आपको कुछ बता देता हूं, अगर आप में से कोई भी मेरे फ्रेंड्स, कोई भी दोस्त अगर अनअकैडमी का Subscription लेना चाहते हैं तो ये रेफरल कोड आप अप्लाई कीजिएगा। रेफरल कोड याद रखिए LYLIVE। इस रेफरल कोड को अप्लाई करके कोर्स ज्वाइन कीजिएगा तो आपको पूरे की पूरी फीस में डिस्काउंट मिलेगा और हमारी पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी। ठीक है, और एग्जाम तक आपको प्रॉपर गाइड करेंगे, किसी भी चीज़ में आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आने देंगे, लाइफ लॉन्ग आपके लिए हम बने रहेंगे। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना है।
चलिए, तो क्लास अच्छी लगती है तो लाइक शेयर ज़रूर करना है और हमेशा पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ रहना है, मज़े से रहना, ज़िंदगी यही है, लाइफ अच्छे से जियो, मस्त खुश होकर के स्टडी भी करते रहो, लाइफ भी इंजॉय करो और आगे बढ़ने के लिए कोशिश करते रहो और हमेशा पॉजिटिव रहो। कोशिश करो कि बाकी जो नेगेटिव लोग हैं उनसे दूर रहो, सुनो ही मत, क्योंकि नेगेटिव लोग आपकी सक्सेस से हमेशा जलेंगे, ठीक है, आपको आगे नहीं बढ़ने देंगे। उनको सामने उनकी ज़िंदगी इतनी नेगेटिव हो चुकी होती है ना कि वो हज़ार वो निकालते हैं आपसे करने के लिए, इतना जलते हैं वो आपसे कि वो आपको नीचे गिराने के लिए या आपकी कमियां ढूंढने के लिए हज़ार तरीके निकालते हैं। लेकिन एक चीज़ समझिएगा कि जब वो आपकी कमियां निकाल रहे हैं और आपके बारे में गलत चीज़ें बोल रहे हैं तो आप उसको भी पॉजिटिव वे में लेना सीखिए। कैसे? आप ये देखिए कि अच्छा इसने हमारी ये कमी बताई। तो दो तरीके के लोग हैं, एक ऐसे लोग जो बदला लेने पर उतारू हो जाते हैं और एक ऐसे लोग जो अपने आप को एक नेक्स्ट लेवल पर ले जाकर के सुधार लेते हैं। अगर मान लेते हैं कि एक पर्सन है, उसने आपकी कमी निकाली, ठीक है, उसने आपके बारे में खूब सारी कमियां बताई, बुराइयां की कि यार ये तो ऐसे ही है, ये तो बोल, इसको तो पढ़ना नहीं आता, बोलना नहीं आता, लिखना नहीं आता, इसका प्रोनाउंसिएशन ठीक नहीं है, वगैरह वगैरह, ये ये कुछ नहीं कर सकता, ऐसे ऐसे। तो कुछ मैक्स बहुत सारे ज़्यादातर पर्सन्स को मैंने देखा वो गुस्से में आ जाएंगे, अच्छा मेरे बारे में ऐसे बोल दिया, रुक तेरे को मैं बताता हूँ, तू कौन है, तू क्या करता है, है? तेरी एक एक हिस्ट्री खोद करके निकाल करके बताता है। फिर वो उनके बारे में बुराइयां करने लग जाएंगे कि तू तो ऐसा है, तू तो ये है, तू तो वो है। तो उसमें और आप में कोई फर्क नहीं रहा, फिर आप उसी में उलझ के रह गए और उस पर्सन का मोटिव क्लियर हो गया। उसने जिस मोटिव से ये काम किया था ना आपको उलझाए रखने के लिए, आपको डिस्ट्रॉय करने के लिए, उसका वो मोटिव हो गया ठीक। आप मेंटली माइंड में उसी में उलझे रह गए सारे टाइम, जिंदगी भर दिल में ग्रजेस लेकर के बैठे रहोगे कि उसने तो मेरे साथ ऐसे किया था, है ना, अब मैं तो बिल्कुल भी उससे ना नहीं बोलूंगा, नहीं बोलूंगी, है ना, मैं उसको घर भी नहीं जाऊंगी, नहीं जाऊंगा, मैं घुसूंगा भी नहीं, घुसूंगी भी नहीं, मैं फोन भी नहीं करूंगा, करूंगी भी नहीं। उससे कोई क्या हुआ, कुछ फायदा मिला? आपने अपनी मेंटली प्रेशर लिया, परेशान हुए, दिक्कत हुई बिना बात। लेकिन दूसरी तरफ है ऐसे लोग, ये थी आम जिंदगी, और दूसरी तरफ होती है मिंटोस जिंदगी। एडवर्टाइजमेंट आता है ना, ये है आम जिंदगी, और दूसरी तरफ दिखा ये है मिंटोस जिंदगी, जिसमें वो एक कुछ एक मिंटोस जैसा रिफ्रेशमेंट वाला वो खा लेता है। अब वो मिंटोस जिंदगी वाले लोग थोड़े से अलग होते हैं। वो क्या करेंगे, वो देखेंगे अच्छा इसने मेरे बारे में बुराई की, इसने मेरी कमियां बताई, यार कितना अच्छा इंसान है यार ये, जो काम मेरे लिए कोई नहीं कर पाया वो इसने कर दिया, इसने मेरी प्रॉब्लम्स निकाल करके बता दी। अब मैं क्या करूंगा कि मैं इन सारी प्रॉब्लम्स को अब ठीक करूंगा, इंप्रूव करूंगा, इंप्रूव करूंगी, मतलब इरिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर बोल रहा हूं मैं, इसलिए बोल रहा हूं, ठीक है, लड़का लड़की कोई भी, तो वो पर्सन उनको लगेगा कि यार जो हमारी कमियां बुराई निकल रहा है वो हमारा दुश्मन नहीं है, वो अपना तो टाइम वेस्ट कर रहा है, अपना समय बर्बाद कर रहा है, लेकिन उसके समय से हमें बेनिफिट हो जा रहा है, क्योंकि उसने हमारी जो कमियां बताई, हमारी दिक्कतें बताई, और हमने देखा कि हो सकता है कि सच में भाई ऐस, ऐसी कोई कमियां कोई दिक्कतें हमारे अंदर हैं, तो क्यों ना उसको इंप्रूव कर ले, सही कर ले। और जब इंप्रूव हो जाएगी तो फायदा किसका होगा? आपका ही तो फायदा होगा। जिसने आपको क्रिटिसाइज किया वो थोड़ी, उसका थोड़ी कुछ फायदा हुआ, असली फायदा तो आया हुआ है ना। हाँ बिल्कुल हिंदी, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान रखना है, अपने उनसे कभी भी वो नहीं करना है जो आपके निंदा करने वाले हैं, आपके जो वो हैं। हमारे तो बहुत हैं भाई, मैं तो आपको बता भी नहीं सकता कि कितने लोग हैं। थोड़ी सी भी क्लासेस ठीक ठाक होने लग जाती हैं तो हाई तौबा मच जाती है, उनके रातों की नींद चैन हराम हो जाता है। <laughs> फिर वो लग जाते हैं कोशिशों में कुछ ना कुछ करके कि ये तो ये तो ऐसे कर रहा है, वो तो इसने तो ये कर दिया, ये तो इसने तो यहाँ पर ये शेयर कर दिया, ऐसे। फिर मेरे को लगता है यार कि मतलब तुम गजब ही हो यार भाई। लेकिन एक उससे एक चीज मेरे को सीखने को मिलती है कि मेरे को अब क्या नहीं करना, क्या गलतियां मैंने की, वो गलतियां मेरे को नहीं करनी, अब मेरे को और इंप्रूव कर कैसे करना है, मैं उनसे ज्यादा नेक्स्ट लेवल पर कैसे जाऊं। और वो तभी हो पाएगा जब मैं उनको बजाय अपने पे फोकस करूं, मैं अपने को ऊपर उठाने पर ध्यान दूं, ठीक है। लेकिन ऐसे बहुत कम लोग मिलते हैं आपको। अगर ऐसी सिचुएशन, ऐसी मेंटेलिटी में अगर आप आ जाते हो तो आपको लाइफ में कोई रोक ही नहीं सकता, आप हमेशा आगे बढ़ोगे और आपके दुश्मन आपसे जलने वाले वो जलते रहेंगे, वो ऐसे करते रहेंगे और जलेंगे। आपकी सफलता से जलाओ उनको, आप सक्सेसफुल हो जाओ, और जब आप सक्सेस के उस हाईएस्ट लेवल पर पहुंचोगे ना तो आपके यही सारे के सारे लोग आपसे जलते हुए आएंगे, ठीक है। ठीक, चलिए एक मिनट रुकिए, ठीक है। देखिए इसके लिए इस चीज को लेकर के कबीर का एक दोहा भी है, शायद कबीर, मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता है किसका, क्योंकि इतना मैं हिंदी लिटरेचर साहित्य के बारे में जानता नहीं हूं, लेकिन ये दोहा मैंने एक थोड़ा सा पढ़ा हुआ था।
और वो किस तरीके से समझिए कि निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। ठीक है, बहुत ही बेहतरीन दोहा है, इसको आपको भी पढ़ना चाहिए, आपको भी देखना चाहिए कि निंदक नियरे रखिए आंगन कुटी छवाए, बिन पानी साबुन बिना निर्मल करे सुभाए। इसका मतलब यह है मेरे दोस्त कि जो आपकी निंदा करता है, जो आपको क्रिटिसाइज करता है, ऐसे पर्सन को अपने पास रखिए, बल्कि हो सके तो अपने आंगन, अपने घर के अंदर वहां पर उसके लिए एक चारपाई, एक खाट डाल दीजिए, क्योंकि वो एक ऐसा पर्सन है जो आपको बिना साबुन बिना पानी के आपको साफ रखता है, यानी कि आपके स्वभाव को साफ रखता है। ठीक है, आपकी गलतियां आपको ढूंढ ढूंढ करके बताता है। <laughs> सोचो कितना बड़ा काम है बहुत। तो निंदकों से डरना नहीं है, करीब रखना है, है ना। तो ये एक बहुत जरूरी चीज है और इससे बड़ी अच्छी चीज कुछ नहीं है। तो मैं तो यही चाहता हूं, मैं तो कहता भी हूं कि भाई निंदा करो, बताओ, लेकिन प्रॉब्लम एक चीज क्या आती है ना, प्रॉब्लम ये आती है कि लोग दोहरी तरीके के हो जाते हैं, ड्यूल हिपोक्रेसी टाइप को अपनाते हैं। पीठ पीछे खूब बुराई करेंगे आ, और सामने आते अरे अरे आप तो इतना अच्छा, अरे अरे आप, मतलब ऐसे लोगों से बच के रहना चाहिए, ऐसे लोगों से दूर रहो। ठीक है, ऐसे लोग जो दोहरा चरित्र रखते हैं कि आगे कुछ पीछे कुछ, ठीक है, ऐसे लोगों से बच के रहो। इस तरीके के बहुत सारे हर तरीके के प्रोफेशन में आप देखने को, हमने भी देखे हैं ऐसे ऐसे लोग जो इस तरीके से फ्रॉड करते हैं, पता नहीं कैसे कैसे फ्रॉड करते हैं, हमें तो उनकी एक एक चीज़ के बारे में खबर है। ठीक है, और फिर वही लोग जो सही तरीके से आगे बढ़ रहे हैं ना, उसको देख करके चिढ़ जाएंगे और उसके बारे में फिर बोलेंगे उल्टा सीधा कुछ कुछ निकालेंगे, कुछ ना कुछ तरीका, कोशिश, है ना। लेकिन होता क्या है कि सबको सबके बारे में पता होता है, तो मैक्सिमम कहते हैं ना कुंडली, कुंडली सबकी सबके पास होती है। उस फर्क ये होता है कि कुछ लोग अपनी कुंडली को सुधारने में लग जाते हैं और दूसरे लोग क्या सोचते हैं कि दूसरों को गिरा करके कैसे आगे बढ़े, गिराते चले जाए। गिरा करके कितना बढ़ लोगे, थोड़ा बढ़ लोगे, उसके बाद क्या करोगे, कुछ होगा थोड़ी, कुछ होगा ही नहीं, कुछ नहीं कर पाओगे, है ना। तो मेरे सारे दोस्त जितने प्यारे दोस्त हैं जो यूपीएससी की तैयारी करने वाले हैं, आप सबके मैं कमेंट्स देख लेता हूँ। आप सब लोग कोशिश करना है कि पॉजिटिव रहें, आगे बढ़िए लाइफ में, उल्टे फुल्टे सब लोगों से दिमाग से निकल जाइए, इनके ऊपर बिल्कुल भी मत ध्यान दीजिए, ठीक है। और जरा जोश बताइए कैसे है, हाउस द जोश, हाउस द जोश, कैसे है भाई जोश, जिंदा है कि नहीं?
हाउस द जोश भाई, हाउस द जोश। अरे एक हाई जोश तो बनता है यार, हाई जोश तो आना चाहिए। एक हाई सर के आंसर से जरा दो ना एक बार जवाब, बोलो हाई सर। आप सबके लिए अब धीरे धीरे ये क्लासेस जो हैं प्रीमियर होती रहेंगी, रिकॉर्डेड सेशंस आएंगे, लाइव तो मैं नहीं ला पा रहा हूँ कुछ रीजन से, ठीक है, लेकिन अब आपके लिए प्रीमियर रेगुलर होती रहेंगी, आप इनको देखते चले जाइएगा, मस्त बेस्ट क्लासेस आपके लिए आएंगी ये, और बहुत डिटेल में सारी की सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर करवा दूंगा, ठीक है। इससे बेटर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा कहीं पर भी, और इससे डिटेल में भी क्लासेस नहीं मिलेंगी मेरे दोस्त आपको, ठीक है। डेली आप देखते रहना, आपके लिए प्रीमियर होती रहेंगी। और <clears throat> आपकी कोई प्रॉब्लम हो, कोई भी दिक्कत हो, आप डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कीजिए, डायरेक्ट बात कीजिए। और अनअकैडमी का Subscription जरूर ले लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम पास कराने में आपके लिए ये बहुत ज़्यादा रोल प्ले करता है अनअकैडमी का Subscription। लास्ट ईयर 170 के अराउंड स्टूडेंट्स को पास कराने में हेल्प किया था अनअकैडमी ने, इतने अच्छे रिजल्ट रहे थे। तो आप भी उसको लीजिए और इसमें ज़्यादा देरी मत कीजिए, क्योंकि अगर आप कंपेयर करोगे ना हर चीज़ में तो अनअकैडमी बहुत बेस्ट मिलेगी आपको सब चीज़ों के मुकाबले। कैसे कि आप कहीं पर भी चले जाओ दुनिया में, कहीं भी इंस्टीट्यूशन में जाओगे तो आपको चार या पांच टीचर्स की क्लासेस मिलेंगी। यहाँ पर आपको 150 एजुकेटर्स की क्लास मिलती है, डेढ़ सौ टीचर्स एक ही साथ, एक ही Subscription से, एक ही एडमिशन से। तो आप अपनी मर्जी से, अपनी चॉइस के किसी भी टीचर से क्लास पढ़ सकते हो। इवन हिंदी में भी, इंग्लिश में भी, बाइलिंगुअल में भी, तीनों लैंग्वेज मिल जाती है, है ना। ऐसा भी ऑप्शन कहीं रहेगा नहीं कि आपको तीनों लैंग्वेज अवेलेबल हो, आपको पहले ही अदर जगह पर एक ही लैंग्वेज सेलेक्ट करनी पड़ेगी। यहाँ पर अनअकैडमी आपको तीनों लैंग्वेज दे रही है, ठीक है। आपको सारे नोट्स हार्ड कॉपी में घर पहुंचा देते हैं अगर आप ये कोड लगा करके Subscription लेते हैं। LYLIVE रेफरल कोड आपका कोड टू सक्सेस, सफलता का कोड, इसको अप्लाई करके ज्वाइन करते हैं तो आपके साथ पास बुक्स भी पहुंच जाती हैं। आप रिपीट मोड पर भी क्लास देख सकते हो। और आइकोनिक Subscription वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो लाइव क्लास में सीधा फोन पे डायरेक्ट डाउट पूछ सकते हैं। क्लास के अंदर डायरेक्ट, जैसे फोन पे हम बात करते हैं ना, ऐसे क्लास में डायरेक्ट वॉइस से बात कर सकते हैं टीचर से, ठीक है। किसी भी इशू को लेकर के डिस्कस कर सकते हैं, डाउट पूछ सकते हैं। तो इतने अच्छी फैसिलिटी, इतने अच्छे फीचर्स हैं, बेनिफिट उठाओ यार, लो Subscription धमाधम।
और इतनी कम फीस है, इतनी मिनिमम फीस है, और इतने अच्छे अच्छे ऑफर्स लेकर के आती है अनअकैडमी आपके लिए। मैं तो देख करके कई बार हैरान रह जाता हूँ कि यार ये इतना कम फीस में अनअकैडमी करता कैसे है, अपना लॉस उठा करके स्टूडेंट्स को बेनिफिट करता है अनअकैडमी, ठीक है। वन ईयर की फीस, वन ईयर की प्लस की जो फीस है वो ऑलमोस्ट 43-44,000 के करीब है, ठीक है, ज्यादा नहीं है यार। आप कभी ऑफलाइन में ट्राई करोगे ना, इतने में तो ऑप्शनल का कोर्स मिलता है एक साल का, यहाँ पर कंप्लीट कोर्स मिल जा रहा है। ऑप्शनल भी आजकल 60-70 हजार का मिलता है, अगर अच्छी जगह पर अच्छे बेटर प्लेटफॉर्म पर बेटर टीचर से पढ़ोगे 70-80 हजार से कम नहीं मिलेगा। यहाँ पर कंप्लीट कोर्स इतने में हो जा रहा है, है ना। और आपके लिए कहीं आना नहीं, कहीं जाना नहीं, कहीं रहना नहीं, अपने घर से स्टडी कर रहे हो, अपने एक कंफर्टेबल जोन में रह करके आप स्टडी कर रहे हो, इससे बेटर तो क्या है। नॉर्मली आप इतने का तो फोन ले लेते हो एक, या पार्टी वार्टी भी तो पार्टी वार्टी दोस्तों के साथ उसमें उड़ा देते हैं बहुत सारे। तो एजुकेशन पे लगाओ पैसा, अपने पैसे को इन्वेस्ट करना है तो आप अपने ऊपर इन्वेस्ट करो, और अपने ऊपर इन्वेस्ट करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपनी एजुकेशन पर वो पैसा लगाओ, क्योंकि जितना ज्यादा एजुकेट आप होंगे, जितनी ज्यादा आपकी नॉलेज होगी, उतनी ही आपकी पर्सनैलिटी डेवलप करेगी, उतना ही ज्यादा आपके सक्सेस होने की चांसेस बढ़ेंगे, उतने ही ज्यादा आप अपने लाइफ में एक अच्छी हायर पोजीशन पे जाएंगे, और उतने ही ज्यादा आपको पॉपुलैरिटी, नेम, फेम वो भी आपको मिलेगा। तो पैसा अगर लगाना है ना तो एजुकेशन में लगाओ। एजुकेशन में लगाया गया पैसा कभी वेस्ट होता नहीं है, कभी भी बर्बाद नहीं होता है, वो आपको हमेशा हेल्प करेगा, ठीक है। और बाकी तो लाइफ में और भी चीजें एंजॉय करना है। मैंने देखा बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि वो एकदम कमरे में बंद कर लेते हैं अपने आप को, निकलते ही नहीं है, घर बाहर ही नहीं निकलते हैं। बोलते हैं कि यार तो जब आईएएस बनेंगे तभी बाहर निकलेंगे, वैसे निकलेंगे ही नहीं, तो एकदम कट आउट कट ऑफ कर लेते हैं सबसे। वो भी बहुत खला, खराब है, वो गलत वो चीजें हैं, ऐसे नहीं करना चाहिए। लाइफ किस लिए बनी है आपकी? लाइफ इसीलिए बनी ना कि एंजॉय करते हुए और काम भी करो, एंजॉय भी करो, सब चीजें करो, इसीलिए बनाई है। तो हर चीज को प्रॉपर टाइम दो। हाँ, आपका एम है आईएएस बनना तो उसके लिए थोड़ा डेडिकेटेड रहो, उसके लिए थोड़ा ज्यादा टाइम दो, लेकिन अपनी पर्सनल लाइफ भी एंजॉय करो। बस ऐसे लोगों से दूर रहो जो आपके बारे में गलत करना चाहते हैं, है ना, जो आपको डीमोटिवेटेड, डीमोटिवेट करते हैं, जो आपको मोटिवेट नहीं कर सक पाते, आपके लिए कुछ चीजें इंप्रूव, जिनका आपकी लाइफ में मतलब कोई रोल नहीं है आपको इंप्रूव करने में, तो ऐसे व्यवधानों से थोड़ा दूर रहो। बाकी तो सब कुछ करो यार लाइफ में, सब कुछ करने के लिए ही है, नहीं करोगे तो कब करोगे फिर, है ना। अब मैंने एक बार ऐसे एक हिंदी मीडियम की प्रॉपर क्लास में ले रहा था, उसमें मैंने ऐसे बोला कि बच्चों को कि ठीक है लाइफ जो है पढ़ाई के साथ साथ एंजॉय करो और सब कुछ करो। तो, तो <laughs> फिर मेरे को फोन करके मैसेज करके एक किसी ने वो क्लिप डाली इंस्टा पे और डाल करके फिर सर बोलते हैं सर आपने कहा था कि सब कुछ करो, लेकिन सर मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूँ। मैं बोला चलो भाई पूछो मेरे से, पूछ क्या पूछना चाहते हो। तो बच्चे ने कहा कि सर क्या प्यार करना सर गुनाह है, सर क्या प्यार नहीं कर सकते? मैं बोला बिल्कुल गलत नहीं है भाई, कर सकते हो, जब तक तुम्हें उस तुम्हारे लाइफ उससे डिस्टर्ब नहीं हो रही, सामने वाला परेशान नहीं हो रहा, तुम भी परेशान नहीं हो रहे, तो बिल्कुल कर सकते हो। फिर उसने कहा कि लेकिन सर यूपीएससी की तैयारी के साथ साथ कैसे करूं? तो मैंने बोला तो भाई जरूरी थोड़ी है कि करना ही है, मत करो, अपनी पढ़ाई करो, वो तो जब होना होगा वो हो जाएगा, तुम्हारे सोचने से थोड़ी होगा। फिर उसने बोला कि नहीं सर मेरे को हो रखा है, लेकिन मैं बैलेंस नहीं बना पा रहा हूँ <laughs> पढ़ाई में और उसमें पढ़ाई में मन नहीं लगता, जब भी पढ़ने जाता हूँ तो फोन आ जाता है, और फोन नहीं होता वैसे पढ़ रहा होता हूँ सर फिर याद आ जाती है। तो मैं बोला यार यार ये तो बड़ा ही जटिल विषय है, इसमें तो आपको कोई प्रेम गुरु, कोई जिसको लव गुरु टाइप के लोग हैं वही आपका सपोर्ट इसमें हेल्प कर सकते हैं। मैं तो आपको सिर्फ एक सिंपल सा सजेशन दे सकता हूँ कि जब आपका एक एम है, एक गोल है कि आपको ये चीज करनी है, तो उसके लिए एक टाइम फिक्स कर लो, और उस टाइम के दौरान दुनिया इधर की उधर हो जाए, तबाही मच जाए, आखिरी इंसान बचो, तब भी हिलो मत अपनी जगह से, काम ही करो। उस टाइम सब कुछ साइड में कर दो। मान लेते हैं कि देखो ये सारी चीजें नॉर्मल, आप यंग एज में, आपकी यंग एज में अट्रैक्शन और ये सारी चीजें होती हैं, नॉर्मल चीजें। लेकिन मैं यूं कह रहा हूं कि इसको आप अपनी वीक पॉइंट मत बनाओ, अपना नेगेटिव पॉइंट मत बनाओ, इसको पॉजिटिव वे में लेकर के चलो, ठीक है, पॉजिटिव तरीके से लेकर के चलो, आगे बढ़ने के लिए इसको यूज करो, ठीक है। और इसके लिए क्या करना है इस चीज को समझिए। आपने मान लीजिए डिसाइड कर रखा है कि आपको चार घंटे स्टडी करना है आईएएस बनने के लिए, किसी ने पांच घंटे, छह घंटे, आठ घंटे, सबका अपना अपना टाइम है। मैं एक नॉर्मल टाइम ले लेता हूं कि पांच घंटे आप स्टडी करना चाह रहे हैं। अब उसके लिए आप रूल बना लीजिए कि ये पांच घंटे तो मैं सिर्फ स्टडी करूंगा या करूंगी, इस टाइम मैं ना तो कोई कॉल ना फोन कुछ भी अटेंड नहीं करूंगा, कोई कितना खास हो चाहे, इवन प्राइम मिनिस्टर भी फोन कर रहा होगा तो भी नहीं उठाएंगे, तो भी ध्यान नहीं सोचेंगे, हम सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करेंगे। मैंने उसको ये बोला, फिर उसने मेरे को कहा उस बच्चे ने कि सर मैंने ऐसे ट्राई किया था, मैंने एक दो बार पढ़ने की कोशिश करी, लेकिन सर फिर वहां से मेरे को धमकी आनी शुरू हो गई कि मैं तेरे को छोड़ दूंगा। <laughs> वो डायरेक्ट उसने मेरे को ऐसे बोला। मैं बोला यार एक तो मेरे को मतलब पढ़ाई की वजह, एजुकेशन की वजह आपने लव गुरु टाइप का बना दी, ये ऐसी सिचुएशन डिस्कस कर रहे हो तो मेरे से। फिर मैंने उसको समझाया कि भाई अगर कोई सच में तुम्हारे लाइफ में इंपॉर्टेंस रखता है और कोई सच में तुम्हारे केयर करता है तो उसको पता है कि तुम्हारा लाइफ का ऑब्जेक्टिव क्या है, तो उस ऑब्जेक्टिव को पाने में वो कभी भी आपको परेशान नहीं करेंगे। वो इस चीज को अंडरस्टैंड करेंगे, समझेंगे कि यार हाँ ये सामने वाला पर्सन है, इसको इस टाइम स्टडी करनी है, इस टाइम इसको पढ़ना है, इसके लिए जरूरी है, इसका एम है, ठीक है।
इसको, तो वो जरूरी है, वो करके रखना है, ठीक। तो वो समझेंगे अगर वो सच में प्यार करते हैं, अगर सच में उनको आपकी केयर है। और अगर नहीं है सच में केयर तो फिर तो टाइम वेस्ट करते रहेंगे, उनका भी टाइम आपका भी टाइम। तो ऐसे लोगों से तो दूर ही हो जाएं या लोग चले ही जाएं तो बेटर है, क्योंकि दोनों की नैया डूबे उससे अच्छा है कि आप नैया बचा ले जाओ, क्योंकि बाद में आपकी वैल्यू जो होगी ना वो आपके इंसानियत के ऊपर आज के टाइम में नहीं की जाती है। वो हमने देखा है, पर्सनल एक्सपीरियंस से जाना है। आपकी वैल्यू जो है वो होगी कि आप किस पोस्ट पर हो, आप कितना पैसा कमाते हो, आपके पास कितनी पावर है, है ना, कितना आपकी फैन फॉलोइंग है। ये सारी चीजें डिसाइड करेंगे कि लोग आपके साथ कैसा बिहेव करेंगे। अगर ये सारी चीजें हैं तो आपके साथ अच्छा बिहेवियर होगा लोगों का, अगर ये चीजें नहीं है तो आपको आपके घर वाले रिश्तेदार तक भी नहीं पूछेंगे, वो भी आपको धिक्कारेंगे, वो भी आपको गलत तरीके से वो बोलेंगे, रिस्पेक्ट नहीं मिलेगी कहीं पर। तो इसलिए अपने उसको हमेशा रखना है, हमेशा किसको रखना है, अपने आप को, ठीक, प्रायोरिटी देनी है, अपने से बड़ा किसी को नहीं रखना है, और अपने काम के लिए हमेशा समर्पित रहना है, अपना काम हमेशा करना है, उसको छोड़ना नहीं है। और बाकी अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम होती है तो मैं आपके लिए एक दोहा है हमारे पास, उसको भी यूज कर सकते हैं कि प्रेम प्रसंग निकट नहीं आवे, लक्ष्मीकांत जब हाथ में आवे। <laughs> ठीक है, एक कुछ यूपीएससी एस्पिरेंट ने किसी ने मेरे पास भेजा था इस तरीके से कि सर प्रेम प्रकट, प्रेम प्रसंग निकट नहीं आवे, लक्ष्मीकांत जब हाथ में आवे। <laughs> तो अपनी लक्ष्मीकांत की बुक को लेकर के रखो साथ में, ठीक है। बाकी की जो डिस्ट्रैक्शन वाली चीजें हैं वो आपके आसपास आएंगी ही नहीं, ठीक है। तो पढ़ाई पे भी फोकस करो, बाकी चीजें भी करो। अगर वो आपकी लाइफ डिस्टर्ब नहीं करी तो बिल्कुल एंजॉय करो, मस्त लाइफ जियो, ठीक है। लेकिन पढ़ाई पे फोकस रखना है, हमेशा रखना है, पढ़ाई से हटना नहीं है। और बाकी तो नेगेटिव चीजें बोलने वाले लोग तो आते रहेंगे, उनसे सोचिए कि आपके भला करने के लिए आए, आपको अपने पे काम करते चले जाना है, ठीक है। आपने देखना, आप एग्जाम्पल लिया करो ना, आप मोटिवेट हो तो आप सचिन तेंदुलकर को देखो, ठीक है, आप और भी सबको देखो, इनके बारे में लोग कितना गलत गलत बोलते थे, उन्होंने कभी भी मीडिया में आकर के अपने आलोचकों की या उनकी जो बुराइयां करते उनके सामने उनको कुछ उल्टा सीधा नहीं बोला, ना ही गालियां बकी। उसने क्या किया कि उसने उन सारी क्रिटिसिज्म को अपने इंप्रूवमेंट में लगा दिया और इतना इंप्रूव करा कि आज तक इतनी सेंचुरी, इतने रन वर्ल्ड में कोई बना ही नहीं पाया, है ना। अब तो सोचो क्रिटिसाइज करने वाले तो उसको भी करते हैं, हर किसी को करते हैं, वो छोड़ते नहीं है किसी को, उनका काम ही है, ठीक है। कईयों की तो चीजों जिंदगी मेरे को लगता है इसी चीज के लिए बनी है। वो अल्टीमेटली होता क्या है कि इन लाइफ में बहुत सारी फ्रस्ट्रेशंस होती हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं सबको। तो कुछ लोग उन फ्रस्ट्रेशंस में और उन दिक्कतों को क्या करते हैं कि सही तरीके से टैकल नहीं कर पाते हैं। ऐसे में वो फ्रस्ट्रेशन, वो दिक्कत वो दूसरों को नीचा गिराने में लगा देते हैं, दूसरों की कमियां निकालने में लगा देते हैं, दूसरों की बुराइयां निकालने में लगा देते हैं। उससे उनको क्या होता है ना कि एक सेटिस्फेक्शन मिलता है कि यार मेरे में भी ये कमियां, उसके भी है, मैं चैन से नहीं रह पा रहा या मैं चैन से नहीं रह पा रही, तो वो भी चैन से नहीं रह पा रहा, नहीं रह पा रही। फिर उनको लगेगा हाँ अब जिंदगी थोड़ी ठीक है, मैं भी चैन से नहीं हूं, वो भी चैन से नहीं है, जीने नहीं देंगे, हैं? तो वो उस तरीके की प्रवृत्ति हो जाती है। अब उसमें अल्टीमेटली उस पर्सन ने अपना तो कोई डेवलपमेंट किया नहीं, अपना तो कोई विकास किया नहीं, समझ रहे हैं आप लोग। तो आप इनसे दूर रहिए, बिंदास रहिए, लाइक शेयर कीजिए क्लास को और पॉजिटिव रहिए, हमारे साथ बने रहिए। ये रेफरल कोड यूज कीजिए, कभी भी भूलना नहीं है। अनअकैडमी का कोर्स जब भी ज्वाइन करें, जब भी Subscription लें, रेफरल कोड में आपको LYLIVE ही अप्लाई करना है। आपको मैं एग्जाम पास होने तक पर्सनली गाइड करूंगा, मेंटर करूंगा, किसी चीज में कोई भी प्रॉब्लम कभी भी नहीं आने दूंगा, ये चीज आप मान करके चलिए, ठीक है। मैं श्योरिटी, क्योंकि मैं अपने सारे स्टूडेंट से डायरेक्टली खुद ही बात करता हूं, direct one on one interaction मेरे सारे के सारे प्यारे स्टूडेंट्स के साथ रहता है। तो अगर आप चाहते हैं कि सभी टीचर्स की क्लासेस मिल जाएं और आपको कोई एक गाइडेंस देने वाला मार्गदर्शक मिल जाए जो रेगुलर आपको गाइड करता रहे एंड तक, पर्सनली जिनके साथ आप कनेक्ट हो सको, तो मैं हूं आपके लिए। लेकिन उसके लिए आपको भी ये रेफरल कोड यूज करना पड़ेगा। अनअकैडमी पर जब भी कोर्स ज्वाइन करें, कोड यही लगाना है, LYLIVE, ठीक है। अब आपके लिए अगली क्लास जो आएगी वो इसके एडमिनिस्ट्रेटिव रिलेशंस को लेकर के आएगी, फिर अगली जो आएगी वो फाइनेंशियल रिलेशंस को लेकर के आएगी। ये Centre-state Relations वाला चैप्टर बहुत लेंदी है, बड़ा है, तो इसको मैं पार्ट्स में डिवाइड कर करके ये चैप्टर आपको करवाऊंगा। एक ही क्लास में पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि इतनी लंबी क्लास मेरे लिए लगातार रिकॉर्ड करना सेम एनर्जी के साथ सेम उसके साथ तो थोड़ी दिक्कत हो जाती है, थोड़ा ब्रेक बनता है। तो आपको अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड करके ये क्लासेस मैं कराता रहूंगा, ठीक है। तो जाने से पहले एक बार फिर से आपके लिए वही चीज बोलूंगा कि तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, तू इंसान है अवतार नहीं, गिर उठ चल दौड़ और फिर लड़, क्योंकि हारता वही है जो लड़ता नहीं। तो लाइफ में फाइटिंग स्पिरिट रखिए, पॉजिटिव रहिए, आगे बढ़िए, आपको कोई नहीं रोक सकता, दुनिया की कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती है। बिंदास मेहनत करते चले जाना है बस, दुनिया को लिए नहीं, अपने लिए मेहनत करना है, अपने आप को इतना इंप्रूव करना है। आप बस अपने आप के ऊपर काम तो शुरू करिए, मेहनत कीजिए ना, कामयाबी तो अपने आप पीछे पीछे आएगी, आपके झक मार के पीछे आएगी। लेकिन उसके लिए आपको कामयाब होने के लिए आपको काबिल बनना पड़ेगा।
ठीक है, पहले आप काबिल बने, कामयाबी अपने आप आएगी। चलिए, तो आप सबसे जल्दी ही मिलते हैं अगली क्लास में। बेस्ट विशेष, शुभकामनाएं। लाइक शेयर जरूर करते रहना, क्लास को कमेंट करके जरूर बताया करो कैसे हैं, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करा करो सबके पास, क्योंकि आप शेयर करते रहेंगे तो मैं इस तरीके से क्लासेस रेगुलर लाता रहूंगा। विदाउट शेयरिंग के मेरे लिए भी पॉसिबल दिक्कत हो जाती है, ठीक है, क्योंकि व्यूज के ऊपर चीजें मैटर करती हैं। और जो स्टूडेंट शेयर नहीं कर सकते वो क्या करें कि अपने ही मोबाइल, घर के आजकल सबके पास तीन तीन चार चार मोबाइल हैं पूरी फैमिली के अंदर मिला करके, तो हर मोबाइल फोन पर एक क्लास को चला करके छोड़ दिया करो, कंप्लीट देख लिया करो, ठीक है, रात में दिन में जब भी खाली टाइम हो कंप्लीट चला करके छोड़ दो, बस उसको इस तरीके से कर दिया करो, ठीक है, तो वो भी आपका हमारे लिए योगदान हो जाएगा। चलिए, आप सबसे को बेस्ट विशेष शुभकामनाएं, आप सबको जय हिंद, जय भारत, लेट्स क्रैक इट।